गुट मोर्निंग जी क्या हाल चालें बढ़ी आओ आप सुभी सुभी उठने में दिक्कत तो नहीं बहुत ज्यादा आई थी कितने मुझे उठ गए थे शें बज़ें कि साड़े छें कई बुच्चत कह रहें अभी पूरे आठ बड़े उठे दिया चलो जी कि धीरे दर्यादत पढ़े जाएगी ना आज पहला दिन था चलो जी स्टार्ट करें फिर क्लास लोज बात्चेत ने करने हैं बिल्कुल भी खिए लोज थिंदो चलो जी इदर देखना अब एक बार ध्यान से अब प्लीज बात्चीत बिलकुल नहीं अब जो आपके CS Executive में आपका एक पेपर है Taxation Loka तीक है इदमिस आपके CS Executive में आप सब जानते हो टोटल में भी दो गुरूप है एक तो गुरूप 1 है उसमें टोटल आपके चार पेपर है और एक गुरूप 2 है उसमें भी टोटल आपके चार पेपर है अब जो गुरूप 1 में पेपर नंबर 4 जो आपका है ना वो आपके Taxation Loka है अच्छा अभी तक क्या था जो आपका CS Executive Level था उसमें दो पेटरन थे Old Slables और New Slables Old Slables अब खतम हो चुके है मलब जो लास्ट अटेंप्ट अभी गया है कलपरसन के एकजाम खतम हुए है वो Old का Last था इट में सब जितने भी एकजाम होंगे ना वो सारे के सारे New Slables के अंदर होंगे और New Slables में जो भी आपके एकजाम होंगे वो आपके MSC Use Base होंगे बट सारे पेपर नहीं टोटल तीन पेपर आपके MSC Use Base है एक तो आपके Taxation का एक आपका FM का वेपर है Second Group में और एक आपका Accounts का वेपर है उसमें इन तीनों में क्या होगा So Question जो होंगे वो Objective Base आएंगे बट पहले बात न ये क्लियर कर लो कि Objective आपके ना Foundation Level के नहीं होंगे क्योंकि आपने Foundation के अंदर भी गोले भरे होंगे Executive के अंदर भी गोले भरनी है बट दोनों के अंदर पर है क्या कि Foundation में Slabers बहुत लिमिटीड था Executive के अंदर के Slabers बहुत ज़ादा है It means अगर मैं Income Tax की बात करूँगा और GST की बात करूँगा और एक नया Edition के है Custom Low It means आपके Old Slabers में अभी तक जो Old Slabers था उसमें Custom Low नहीं था बट New Slabers में इन्होंने क्या किया Custom Low भी डाल दिया अब Custom Low इन्होंने क्यों डाला इसका Reason के है वो थुड़ी दिर के बाद भी डिसकस कर देंगे तो मेंली सबसे पहले बात आपके Group 1 में Paper 4 जो है वो आपके Taxation में टोडल तीन टोपिक हमें पढ़ने होते हैं एक तो Income Tax आपका है एक आपका GST शायद आपने कभी सुनाओ और एक आपका Custom Low जो है ये तीन पेपर आपके हैं अच्छा अब जो आपके 100 Marks के MCUs बेस आएंगे न आपके Institute ने Bifurcation कैसे किया है कि 50 Marks का आपके एकजाम में Direct Tax है और 50 Marks का आपके एकजाम में Indirect Tax है अब ये Direct का मतलब क्या है Indirect का मतलब क्या है वो भी अभी हम समझ लेंगे बट मेंली एक बात ध्यान देना कि आपके दो टेक्स होते हैं एक तो टेक्स होते है Direct Tax और सेकीन जो होगा वो Indirect होगा अब डारेक्ट टेक्स में वैसे तो आपके दो टेक्स आते हैं एक तो आपका आता है Income Tax आपने कभी सुनाओ कि लोग Income Tax Pay करते हैं लोग Income Tax की Return File करते हैं अब जो भी लोग Income Tax की Return File करते हैं Income Tax Pay करते हैं कैसे Income Tax निकलेगा वो सारी के सारी बाते Income Tax में आती है और एक सेकीन टेक्स जो होते है ना उसका नाम है International Taxation International Taxation का मतलब कह है कि for example अगर इंडिया से बाहर मैंने कोई ट्रानक्शन की या बाहर से इंडिया में कोई ट्रानक्शन की उसमें जो Income कमाई उस पर टेक्स कैसे लगेगा वो सारी बाते इंटरनेशनल की बढ़ आपके न्यू स्लेबस में International Taxation इन्होंने नहीं डाला क्यूंकि आपके एक्जाम में 50 नंबर का Income Tax है जो आपका Old Slabers था उसमें 70 Marks का था तो उसमें International भी था ऐसा मैं क्यूं कह रहा हूं क्यूंकि आपके मालनो दोस्त अगर मालनो Old Slabers के हैं अगर वो बायचास बोले कि भाई International भी है तो Old में था बटा वो New में नहीं है क्यूंकि Old में 70 Marks का Income Tax था आप में 50 नंबर का है 20 नंबर का International जो था ना उन्होंने वाचा हटा दी है उसके बाद 50 Marks का आपके एक्जाम में इन्डारेक्ट है अब इन्डारेक्ट में क्या है तो आपका आएगा GST एन सेकीन जो होगा वो कस्टम लोगा GST जो होगा वो 45 नंबर का है और 5 Marks का जो है वो कस्टम लोगा अच्छा आप एक बात में सोच के बना अब आपने फाउंडेशन में या अभी दक आपने टेक्सेशन कभी पढ़ा नहीं होगा ये पेपर बिल्कुल नया है ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ आपने लो थोड़ा बहुत पढ़ा होगा आपने एकाउंट कहीं न कहीं पढ़ा होगा आपने कैलकुलेशन वाली टोपिक कहीं न कहीं पढ़े होगे होता है वो चाहिए income पर दें, चाहिए वो goods पर दें, चाहिए वो service पर दें, नोर्मली उसको हम टेक्स बोलतें, अच्छा एक word यहाँ पर इंदों ने add किया है, lows, अब अगर मैं lows की बात करूँगा ना, तो lows का मतलब कहें पहले वो समझता ध्यान से, आपने अभी तक foundation level भी जितना भी अभी तक आपने पढ़ा होगा ना, शायद आपने एक word सुनागा act, it means आपने foundation में अगर company लो थोड़ा बहुत पढ़ा है, या contract act पढ़ा है, या negotiable instrument act पढ़ा है, वो सारी की सारी बाते act की आपने पढ़ी है, बढ़ अगर मैं lows की बात करूँगा, तो lows का मतलब सिरफ act से नहीं होता, एक नया word आएगा rules, it means आपके exam में यहाँ पर act तो applicable है, साथ में executive level पर rules भी applicable होते हैं, अब यह rules का मतलब क्या ध्यान सुनना, शायद आपने आपने इसे किस-किसा सुना है, वैसे आपके father income tax की return file करते हैं, कभी किसने सुने, कि हमारे पापा income tax की return file कर अब form number का मतलब करें से मालो आपके father ने पूछा कि बेटा income tax यहा, tax session आप थोड़ा बहुत पढ़कर आए हो, तो आपके sir ने शायद बताया हो कि income tax की return जाती है, आपने बोला पापा हाँ की return की बाद तो हुई थी class में, अब उन्होंने बोला कि बेटे मेरी salary की income है, या मे आज तो मालो for example 6 तारीक है, अब मालो अगर मैं इस साल जो भी income कमाऊंगा, या मेरे father daily base पर जो भी income कमा रहे हैं, उस पर वो tax किस दिन पे करेंगे, या return का file करेंगे, वो सारी की सारी बाते रूल्स में होती है, it means कहना क्या चाहरा हूँ, आपके executive level पर act तो आएगा आएग अच्छा एक बात और सुनो ध्यान से, एक तो पहली बात तो act हमारे syllabus में आते हैं, second बात rules भी हमारे syllabus में आते हैं, तीसरी बात एक word आपने शैद कभी सुनाओ, notifications, अब ये notifications हो गया, circular हो गया, supreme court की judgment हो गया, high court की judgment हो गया, ये सारी बाते भी आपके syllabus में आएगे, ऐसा मैं क यूँ कह रहा हूँ, सर ये मस समझ ना, कि आपके exam में tax का act है, उन्होंने word का लिख है taxation laws, और एक बात ध्यानक ना सर, आज के बाद आप life में कहीं पर भी, कहीं पर भी किसी word के पीछे low words देख लोगे न, तो low का मतलब समझ ले न, act, rules, notification, case लो सब कुछ होता है, it means अगर हम इनिस्ट्यूे बात कहता था है कि हमारे slabos में income tax act है, ये अगर वो भी बात कहता है कि हमारे slabos में GST act है, फिर तो बात धी कhtम हो जाती, ये बन ओद दिस में क्या बोला कि हमारे slabos में income taxation law है और हमारे स्लेबस में GST जो है अब अगर मैं आइजों की बात कर Unlike like oh या कुर्या- एक्ट भी हमारे स्लेबस में है रूज्पी हमारे स्लेबस में है नोटीफिकेशंसर कुलर के ऍलोःस वियكم कुर्ण ओध्याड प्र अब भी हम return file करेंगे ना जैसे मालो आपने घर अगर पापा से बोला कि पापा आप जो भी इंकम कमाते हो तो क्या उसकी return file करते हो तो पापा ने बोला बेटे हाँ मैं तो return file करता हूँ अचा मालो आपके father business man है अब आपके father अगर business man है या आपके father किसी company में job करते हैं तो उनकी income कौन सी होगी salary income होगी अब मालो आपके father किसी company में job कर रहे है salary income है अगर father business man बिजनस की income है अब सोच के बोला एक person को na income कही जगह से आ सकती है क्योंकि obvious सी बात अगर मैं आपके सामने यहाँ पर खड़ा हूँ तो यह जरूरी थोड़ा कि मेरी income सिरफ teaching की होगी अब मालो आप यहाँ पर मेरे पास पढ़ने के लिए आई आपने मुझे आपर fees pay की तो एक income तो मेरी ही हो गई उसके बाद अब जो कुछ बच्चे मुझे जानते हैं शायद आपको बता हो लक्षमी नगर के अंदर एक मेरी चाय की दुकान भी है हाँ, मैट्टो के नीचे ने मेरी चाय की दुकान भी है, अब उसके बाद मैं मही चला जाओंगा, अपना राम से शाम को, महला पैंट कोड उतार दूँगा, अपना एक लोवर रोटीशन, चोंकि अच्छा लगता है ना, पैंट कोड में चाय बेजता हुआ, अब शाम को महा स्टार्ट के मैंने बैटिंग की, गेंबलिंग की, वहां से मुझे इंकम आ गई, वो इंकम मेरी अलग इंकम हो गई, it means कहना क्या चारों कि एक आदमी को इंकम आएगी कहां से, उसके unlimited source होते हैं, अब सोच के बोलो, इतनी सारी मुझे इंकम आ रही है, तो अगर मुझे इत लोटरी की इंकम है, एक बच्चा एब बात के था, सर मेरे पापा सटा खेलते हैं, दिल भी मत ले न, इसने बोला रही मेरे पापा सटा खेलते हैं, वहां से लोटरी की इंकम आती है, उसने बोला कि मेरे फादर का बैंक में FD है, वहां से इंकम आती है, एक बच्चा बोल मैं मेरे business की income है, casual income, lottery की income है, rental income है, interest की income है, इतनी सारी income है, तो क्या हर income पर rate same लगेगा, और अगर rate अलग लगेगा, तो वो rate कौन से होगे, एक बच्चे ने बोला सर मेरे फादर की 10 रुपे income है, या 100 रुपे की income है, या 1 लाख रुपे की income है, या 10 लाख रुपे की income है, त तो सारी बाते आपके टेक्स के अंदर आएंगी, इतना समझ लो, सर आज मैं इतनी बात कह रहा हूँ, आज तो मैंने थोड़ा क्लास 15 में लेट स्टार्ट किया क्योंकि पहली क्लास थी, ठीक है, अदरवाइस मैं पोने आठ बरे यहां पर आ जाता हूँ, जितने भी मेरे ले पूरे अटेंड की है ना, तो जिस दिन टेक्स का पेपर खतम होगा, आप उस दिन ब्लट टेस्ट कर वा ले ले ना, तरह से टेक्स ही निकलेगा, प्रोवाइडिड आपने कोई सिंगल एक्शन मिसना कियो, क्योंकि प्रोब्लम पता है कै सर, इसमें दिक्कत क्या आती है, मैं आपको बता रहा हूं सा, प्रोब्लम ही होती है कि आपको भी आते दो दिया बंक मारने की, क्योंकि फाउंडेशन आपने कई बंक मारे हूं, बट फाउंडेशन इसको कंपया मत करना, क्योंकि सिंबल सी बात ही है, अगर आपने इस बार का पेपर का लेवल भी देखो, तो new slabbers और old से बहुत फरक आए, old slabbers बिल्कुल गिराओ वेपर है, mcqs वहां भी थे, और new slabbers के अदर गिराओ वेपर नहीं है, उन्दोरे limits भी पूची है, percentage भी पूची है, कई case लो भी है, notifications भी है, बहुत सारी बाते हैं, तो अगर अपने class बीच में attend नहीं की न, तो problem क् taxation को यह समर्के चलना सर, मैं भी आपको बताऊंगा, chapter कौन कौन से है, आपको देखने में लगेगा बहुत सारे chapter है, बट वो actual में एक ही chapter है, it means GST में total मिला के आपके 20 chapter है, अब वो कहने को 20 chapter है, actual में एक ही chapter है, customer में total 6 topic है, वो actual में एक topic है, क्योंकि आपस में interlink है, it means अग अगर आप एक class में आए, फिर दो class नहीं आए, फिर class में आए ना, तो आपको समय में कुछ भी नहीं आएगा, क्योंकि problem क्या, आपने low पहले पढ़ा है, आपने सब कुछ पहले पढ़ा है, tax बिल्कुल नहीं है, और believe me, आपको इतना नहीं पता, और market में सबसे बड़ा vacuum जो है, tax में बहुत बढ़ा है, आपकी line चाहे, बच्चा के mind में problem क्या होता है, यहाँ पर mind में क्या होता है, कि हमारी line low की है, no doubt आपकी line low की है, क्योंकि आप CS बनने जा रहे हो, बड़ सर सोच के देखना, अगर आपके institute ने 50 number का income tax और 50 का GST डाला है, और बाकी सब कुछ low है, तो core area आपके दो ही है, या तो low या tax, और believe me, अगर आपको tax में practice करना अच्छी से आता है, अब इतना अंधा पैसा कमाऊगे, आप सोच भी सकते, तो आपको starting से इतनी मेरी guarantee आपको interest 200% आ चाहेगा, but आपने class miss ने करनी, और मुझे कुछ ने चाहेए, आप घर रागे, पढ़ो या ना पढ़ो वो आपकी headache है, बट class miss मत करना, ठीक है ना, अच्छा अब सुनना ध्यान से, अब ये तो मैंने आपको बता दिया, आपका direct tax है, indirect है, कैसे कैसे tax लगेगा, कहा तक income exam, ये सारी बात है में पढ़नी है, अब सुनना ध्यान से, सबके exam जून में हैं, December में किन किन के है, December वाले बच्चे एक बार handless करके बताना, December वाले, एक, दो, तीन, चार, पांच, बाकी सब के जून में है, चलो जी, अब प्लीज बातचीत नहीं आ, लो जी, एक बार अब यहाँ पर चेक करना तो बारा से, अब आपके taxation के अंदर मैंने क्या कहा है, कि आ आपके दो टेक्स आएंगे, एक तो आपका यहाँ पर cover होगा, direct tax, एंड second यहाँ पर cover होगा, वो indirect होगा, अब direct के अंदर मैंने क्या बुले कि direct मेंना, आपके दो टेक्स आते हैं, एक तो आपका income tax and second जो होगा वाएगा international taxation, income tax आपके exam में 50 marks का है, international में न, दो chapter आपके आत एक सब्सक्राइब तो इस chapter को मैं आपको एगजाम में इंकम टेक्स आएगा न उस इंकम टेक्स को टोटल में थीन पार्ट्स में डिवाइड किया सबसे पहला part जो होगा, वो हमारा होगा basics of income tax, अब अगर मैं basics की बात करूँगा, सबसे पहला chapter हमारा क्या cover होगा रही, introduction of income tax law with tax rates, it means जो भी आपके tax के rates होगे न, या जो भी आपके exemption limits होगी, वो सारी की सारी हमारी chapter 1 में आती है, अचा एक बात में सोच के बताना, अब की category में आते हैं, अचा आपने शायद कभी सुनाओ companies भी होती है, partnership firms भी होती है, HGF भी होती है, AOP भी होती है, इंडिया में कई सारी entities है, अब सोच के बोलना, अगर मैं individual हूँ, HGF हूँ, company हूँ, partnership firm हूँ, तो मेरी income पर क्या rate लगेंगे, वो सारी की सारी बातें chapter 1 में है, अगर मेरे फादर की company है, उस पर rate लग लगेगा, मेरे फादर की partnership हूँ, हमारा इहाँ पर है, that is residential status, कि रेजचेंशल अप्रेस्टर्स का मतलब क्या है एक बात मिने सोचा एक प्लास ने सोच कराना हमारि क्लास में आध जितने भी लोग बैटने सोच कर भता ऑँ हम सब इंडिया के रेजिटेंट हैं नों डिजिदेंटि आप इंडिया में क्या हो इस बच्चे ने बोला इस बच्चे ने बोला इस बच्चे ने मेरा जनम इंडिया में हुआ है इस बच्चे से बोला कि आप इंडिया जनम इंडिया में हो इसा बिल्कुल भी नहीं है इंडिया का इंडिया में रेजिडेंट होना इंडिया का सिडियन होना या इंडिया का ओरीजन होना ना ये अलग लग कंडिशन पर डिपेंड करता है अज़ एक परसन इंडिया में रेज़ेंट कब बनेगा, इंडियन सिडियन कब बनेगा, और बहुत सारी लोग ऐसे हैं जो इंडिया से बाहर रहते हैं मट वो इंडियन सिडियन है और बहुत सारी लोग ऐसे हैं जो इंडिया में रहते हैं फोरण सेडियन है आप चैक कर लो अपनी पप्पू फैमली राहूल गांदीरी कहा के सेडियन है इटली के अभी पकल परसों की बात है मैं उनका स्पीस सुन रहा था अमीज शाह जी की तो उन्होंने कोई अभी CAA जो लोनी पड़ा तो मैं कल परसों की बातेशाथ कल परसों में स्पीच उन्होंने दियोगी तो उसकी क्लिप ये फेस्बुक पर थी कि वह राहूल गांद्रियों क्या करें कि अगर आपको CAA नहीं समर में आ रहा है तो मैं इटली में इसको ट्रांस्टिल करके भीज दिता हू तो आप अक्ष्यकमार का रापको अक्ष्यकमार कावी मुद्दा शीदा था कि वह इंडिया का सीड़्यन, और बहुत सार लोग stepping o o मैंIf इंडियन सीडियन होना इंडियन सीडियन होना इंडिया का रेजडियन रना ये तिनाओं कॉंसेप्ट लगन्हें हैं अगर मैं राजियन हूं तो मिलसे बुन सकता हूं मतches तो पांस से 10 आपके इन दोनों में से आते हैं अब यह मत समझना कि सर्फ पचास में से पांस नंबर ही तुम्हें बाकी 45 अगर आपके यह दोनों क्लियर नहीं होंगे तो सिंगल चैप्टर भी समद्ध में नहीं आएगा क्योंकि इस तोर के देखो कर आपको टेक्स नहीं निकालना आता आपको इंकम कैल्कुलेट करने नहीं आती रेजिजेंशल स्टेटस निकालना नहीं आता अप इंकम कैसे निकालोगे तो ओल्वेज यह बात ध्यान देना सर जिस दीन आप सीएस बन जाओगे कुछी घंटे रह गई हैं अब जिस दीन आप सीएस बन जाओगे ना तो सीएस बनने के बाद अगर कोई भी क्लाइंट आपके पास आएगा और मालो आपके फादर आपके क्लाइंट बन गए और घर में बचा मालो अगर मैं C.E. हूँ तो क्या मेरे फादर भार से रिटर्न फाइल करवाएंगे फिर तो मेरे C.E. ने पर लानत यह और अगर मैं C.E. हूँ मैं अपने फादर का टेक्स नहीं बचा पा रहा अपने फादर की रिटर्न फाइल नहीं कर नहीं पा रहा मैं अपने टेक्स की काम संभाल नहीं पा रहा मेरे C.E. बनने का फाइदा के है तो मालो मैरे फादर ने मुझे से कंसल्ट किया कि भाई एक बात बता कि मेरी इतनी सारी income आ रही है या इतने सारे मेरे खर्चें हैं तो बता मैं इस खर्चों और income को कैसे show करूँ क्योंकि हर आदमी tax बचाना चाहता है अब अगर आपने सही से consult नहीं किया तो बहुत बड़ी दिक्कत है तो simple सी बत always जहां देना कि अगर कोई भी client CS बनने के बाद आपके पास आएगा कि मेरी income निकाल दे सबसे पहला question यह होगा कि वो इंडिया में R है इंडिया में अनर है क्योंकि अगर वो इंडिया में R है उसकी income निकालने का तरीका अलग है अगर वो इंडिया में एनर है income निकालने का तरीका अलग है तो एक बाद सोच के बताना आपने शायद नाम सुना हो Nick Jonas जी जू कोन है Nick Jonas वैसे प्रेंका के husband नाम सुना हो रनवीर सिंग सुना है, कौन है दिपू की हजबन अचैक बात मुझा निए सोच कर ना रन्बीर सिंग वैसे इंडिया में R है या इंडिया में NR है रन्बीर सिंग R और Nick Jonas अब सोच कर ना अब एक तो माल लो यहाँ पर है let's say ये निक Jonas है और ये माल लो तो रन्बीर सिंग है, मेरा पूरी क्लास से कोश्चन है, निक जोनस कहां करेने वाला है, इतना इंटेलियन बैच कैसे आ गया, निक जोनस कहां करेने वाला है, यू ऐसे, हाँ, वो ही तो पता सबको है, बच्चा कहां, मैं नहीं पता हूँगा, भेहन देख, अगर मैंने बता दिया, सर मुझे बगड़ लेंगे, मुझे पता सबको, उसकी स्टोरी मैंने पूरी लिख रखी है, बट मैं नहीं बताऊंगा, हाँ जी, निक जोनस कहां करेने वाला है, यू एसे, अच्छा है, रन्बीर सिंग, इंडिया का, वो किसी भी लोकेशन का हो सकत मालों वो इहां रहने वाला है, इंडिया का, ये उसे का, अब सोच के बताना, लैट से मालों रन्भीर सिंग ना निक जोनस कहां पर गया, वालों य। उसे मैं इंडों हो नन तो ने ऊच्छा ग कि मैं गाना गाउंगा आपको वहाँ पर डांस करना है और हमको इतने इतने लाखरे मिलें उसने करी कोई दिक्कत वाली बात थोड़ा है कि हमारा पर फेशन हम यह काम करेंगे अच्छा अब USA में मालों वहाँ पर इवेंट हो रहे हैं निक जोनस ने उस गाना गाने के 10 लाख कमाए और जो निक जोनस ने USA में 10 लाख रभी कमाए और वेसे बाद उसने अपने कंट्री में कमाए अब सोचके बोलना जब मैं दोनों की income calculate करूंगा इंडिया में तो सोच के बोल देना क्या Nick Jonas के हाथ में ये 10 लाकर भी इंडिया में taxable होंगे नहीं होंगे नहीं होंगे बढ़ रनिभीर सिंग के हाथ में तो सोच के बोलना इडमीज दोनों परसन के हाथ में इंडिया में tax कैसे निकलेगा सदни एक तो आधो इंडीक्त, तो आपकर आपके में不用 सिंग इंडिया में ऌन है उसने पैसा बहार कवाया तो गल्मेंट ने क्या बोला भी चाहे हो तो कुछ भी तो इंकम कहीं भी हुआ तो resident अगर होगा ना इंडिया में टेक्स देना पड़िक हुआ कि एक बच्चा मुझे बोल पड़ा सर मैंने कहां सर अगर एंभी सीक के हाथ में यह 10 लाक रुपए अगर इंडिया में टेक्सेबल हो रहे हैं तो यह 10 लाक रुपर बहार भी तो हो गे लाटेक्स ला और इंडिया वाले भी क्या कह रहे हैं ला टेक्स ला तो अगर एक ही इंकम पर डबल टेक्स लगेगा यह तो बहुत बड़ी हाट्शिप है न इस हाट्शिप को दूर करने के लिए ही इंकम टेक्स में एक चैप्टर बना इस डबल टेक्सेशन अवोईडेंस अग्रीमेंट आपको मैंने क्या का था इंटरनेशनल टेक्स है आपके इस लेबस में नहीं है बड़ उसका पहला चप्र जो है इस डीटी डबल ए वो यही है डबल टेक्सेशन अवोईडेंस अग्रीमेंट आपके सेंपल पेपर में दो कोशन हैं, आपको मैं इतना पता दूँ, आज प्रैक्टिकल लाइफ में कहीं पर भी डबल टेक्स लगता आप घबराना मत, अचा एक बात मिला पूरे वर्ल्ड में कितनी कंट्री हैं, पूरे वर्ल्ड में रिखा अपना, एक ही कंट्री हैं इं आज मालों पूरे वर्ल्ड में 196 कंट्री हैं, और इंडिया का रहने वाला इन सब कंट्री में जाकर इंकम कमा रहा हैं, और अगर इंकम वहां राके कमा रहा हैं, तो वहां भी टेक्स पे करेगा, इंडिया में पे करेगा, डबल टेक्स लगेगा, बड़ आपको शायद जा इराक, इरान, उससे हमारा agreement नहीं है, अब सोच के बोना अगर मालों इंडिया के रहने वाला पाकिस्तान में income कमार है, तो वहाँ भी taxable, यहाँ भी taxable, फिर कैसे relief मिलेगा, वो सारी बाते भी इस chapter में है, तो simple सी बात यह बात कहना जाता हूँ कि अगर income पर double tax है, उसका relief कैसे मिलेगा, उन सारी बातों के लिए chapter बना हुए, वैसे हमारे syllabus में cover नहीं है, उसका treatment क्या होगा, मैं class में बता दूँगा, ठीक है रही, तो पहले दो chapter part 1 में cover होते हैं, एक तो बही है, बिल्कुल basic, कि tax कैसे निकलता है, income कैसे निकलती है, क्या चीजी होती है, वो सारी बाते भी हाँ पर आएंगी, अचा अब सुना ध्यान से, अब ये दोनों chapter complete करने के बाद ना, सबसे major जो part आदा देर, इस part number 2, इसमें 40 तक question आते हैं, अभी इस part number 2 में ऐसा क्या है, कि जो सबसे important बन जाता है, इस part number 2 में, अब सुना ध्यान से है क्या, मेरा पूरी class से question है, अगर आप मेरे question के answer दोगे ना, party spit करोगे, तो game खेलने का मज़ा अलगी आएगा, अचा एक बात मुने सोच के बताना, आप समने थोड़ा बहुत accounts पढ़ा होगा, yes or no? अचा, accounts में कुछ याद आ रहे है, वो तीन rule होते थे, real, personal or nominal, अचा क्यों बताएगा, real account का जो rule था, वो क्या बोलता था, debit, words, comes in, credit, words, goes out, personal, debit, the receiver or, or nominal, debit, all the expenditure and losses and credit, all the income and gains, और शायद आपको बता हो, आपने income tax, sorry, accounts में, जो भी आपने पेडल बनाया होगा, वो as per nominal account बनाया होगा, it means accounts की teacher क्या बोलते थे, वो यह बत बोलते थे, कि जितने भी खर्चे होंगे न, जितने भी खर्चे होंगे, वो सारे debit कर दो, जितनी income होंगी, वो सारी credit कर दो, income tax वाले बोलते हैं, accounts वाले पागल है, income tax वाले बोलते हैं, हमारी income tax में असानी होता, it means accounts वने क्या बोला, सारे खर्चे debit, सारी income tax में असानी होता, income tax का लो यह बात कहते हैं, कि income आएगी कहां से, वो नहीं पता, बट income जाएगी कहां पर उसके अलग-लग हैड होते, इदमें, accounts ने क्या बोला, salary की income है, credit कर दो, business की income, credit कर दो, interest की income, credit, lottery की income, credit, rental income, credit, income tax, वो डिपेंड करते हैं, income आई कहां से, और income tax में income के 5 हैड होते हैं, या तो वो income थूमारी salary में जाएगी, या वो income थे हाउस property की होगी, या वो income थूमारी capital gain की होगी, या वो income थूमारी PGP की होगी, business profession की, और या वो income होगी तुमारी other source की, तो ओल्वेज यह बात देना है, income tax में आपके 5 head होते हैं, accounts की तरहां सारी income credit होगी, income tax में ऐसा नहीं होता अब सारी बात मैं सोच के बताओ, मेरे कुछ question आप मुझे answer दोगे मेरे पूरी class से question है, accounts वालों ने क्या बोला, कि सारे खर्चे debit, सारी income credit, income tax वाले क्या बोल रहे हैं, हमारे हैं ऐसा होता ही नहीं है हमारे हैं तो यह बताओ, income कौन सी है, उसके base frame क्या करेंगे, इन 5 head में डाल देंगे एक बात मैं सोच के बताना, सबसे पहला chapter salary का है, कोई बताएगा, salary में income कौन सी जाती होगी मतलब अगर मैं आपसे पूछूँ कि salary में मुझे एक income taxable करने हैं तो कौन सी income salary में डालोगी एक बात बताना, क्या मेरी income salary में जाएगी, क्या आपसे तो मुझे fees आई, क्या मेरी salary की income है, क्या ये rental income है, क्या किसकी income है, बिजनस और profession की, तो मेरी उस chapter में जाएगी सर एक बात मुझे सोच के बताना, आपके फादर किसी company में जोब करते हैं, अब अगर आपके फादर किसी company में जोब करते हैं न, उनको न पैसा मिलता है, वो उनकी salary की income है मेरे पुरी class से question है, माल लो, IVD Academy तो मेरे खुद की है, अब अगर ये academy मेरे खुद की है, यहां से मुझे पैसा आया, मेरे profession की income है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है शायद आपको पता हो, पटेन लंगर के अंदर भी मैं class लेता हूँ अब वहाँ पर जो class लेता हूँ ना, वो मेरे academy खुद की नहीं है, वहाँ पर दीपक गज़रानी सर classes है, उसके अंदर मैं पढ़ाता हूँ उनका इंस्टूर्ट का नाम है आइकोस, मेरा पुरी class से question है, मिश्टर वी जी, मतलब विवेक गाबा सर जो है, वो आइकोस के अंदर भी पढ़ाते हैं, पटेन लंगर में अब वहाँ के नमी मेरे खुद की तो है नहीं, फीस मुझे तो आती नहीं होगी, आइकोस वाले मुझे कुछ पेमेंट करती होंगे, सोच समझ के बोलना, मालो आइकोस वाले मुझे हर महीने के ना, let's say, पांच जारे पे करते हैं, इतना ही मिलता है, इतना ही होता है सर, पा 5,000 पे कर रहे हैं, मेरे पूरी क्लास से कोशन है, आइकोस ने, जो मुझे हर महीने के 5,000 पे किये, मेरे हाथ में इंकम, सोच के बोल देना, कौन सी है, सेलरी की इंकम है, या मेरे प्रफेशन की इंकम है, अगर आप बोलोगे सेलरी, त्वीट में मैं आइकोस का एंपलोई ह नहीं, मुरे हर महीने फिक्स हैं कि मुझे 5 आर परमन मिल ले है, सेलरी या प्रफेशन, अरा जो ये कह रहे हैं कि इंकम मेरे सेलरी की है, कोई दिक्कत नहीं, पहली क्लास है, गलत करो, कुछ भी करो, सिरफ अंसर दो, जो कहने कि मेरे इंकम सेलरी की है, नालायक, कह रहा कुछ भी दे देंगे फिर, कुछ भी का मतला लोजिकल, नालायक, हाउस प्रफेटिक इंकम है, हानी, सोच के बोलना, जो ये कह रहे हैं, अरह जो ये कहने, आंसर सबने देना है, ठीक है ना, देखो तभी दोस्ती होगी, अगर आप टीचर समझ के मुझसे पढ़ोगे, तो हो मेरी सेलरी की इंकम है, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, चे बच़े कह रहे हैं, मेरी सेलरी की इंकम है, अरह जो ये कहने कि मेरे प्रफेशन की इंकम है वो, चलो, बाकी, कई बच्चे कह रहे हैं, प्रोफेशन की इंकम है, और बाकी, जो हैंड्रीज नहीं कर रहे हैं, सब मोमा ऐसा, खाली आता है थे, खाली आ जाने हैं, चले पहाड़ों पर चले, कोई बच्चे तो बैठे हैं, कह रहे हैं, ना हा में, ना ना में, बड़े बड़े आए बड़े बड़े चलेगे तुम किस केत की मूली हो इधर देखो ध्यांसर नलायक एक बार लास्वें बोलूँगा अब जिन्होंने आंसर नहीं दिया प्लीज उनकी पार यांसर देने करें तो मैं फिर यहां बुलाऊंगा उन्हें कि उनका अलग आंसर क्या है जो यह कह सेलरी की इंकम का है उनसे मेरे कोश्यन है अब जो यह कहने कि वो इंकम मेरे सेलरी की है इट मींस मैं आइकोस का एंपलूई हूं अब सरे एक बात मैं सोच के बताना मैं आइकोस का एंपलूई हूं तो आपने मुझे एंपलूई बनाया है इट मेरे सेलरी की इंकम तभी बन कि जो उन्होंने मुझे बोला वही बात में बादूंगा तब मैं एंप्लोई बन जाओंगा लेट से मालों आइकोस वाले कहते हैं आपको ना क्लास इस टाइम लेनी है तो मैं उस टाइम तब लूगा ना जब मेरे पास फ्री होगा टाइम आपको खड़े हो के बढ़ाने जी आप इसको यूज कर सकते आपको इस तरह से पढ़ाना है यह क्या मतलब हुआ अगर ऐसे करना है अगर मैं उनको फूलो कर लूगा फिर में प्लोई बन जाओं अब सोच के बोला माल बहार जो मेरा स्टाफ लगा है वो मेरी बात माने गा और अगर व मेरी बात माने गाओ यह बोलूए तो रमीपर बन जा दुनों के tax rate अलग लगें, दुनों के खर्चे अलग लगें, दुनों के benefits अलग लगें, तो सबसे पहले ये identify करना बहुत जरूरी है कि वो income की set में चाहेगी, तो को अभी ये मत बोल देना, कि भाईया मेरे फादर अगर यहाँ पर काम कर रहे हैं, तो हमेशा वो salary की income योगी मैं इकोस में काम कर रहा हूँ, बट मेरे इंकम सेलरी की नहीं है, यहाँ पर मेरे इंकम प्रफेशन की, वहाँ भी इंकम प्रफेशन की, तो दोनों के हाथ में tax rate बिल्कुल सहीं लगेगा, ठीक है न, अब salary में इंकम कोश जाती है, employer और employee, अब सोच के बोलाएं, जहाँ प कि इनके father साब किसी company में job करते हैं, प्लीज एक बार hand risk कर दो, कि इनके father कहीं job करते हैं, कि इनके father कहीं job करते हैं, किसी company में जाकर, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, साथ, आठ बच्चे हैं, अचा बाकी सबके father businessman या कोई दुकान होगी, कुछ ऐसा ही होगा न, आज जाके आप उनसे पूछना हो, सबसे पहला question क्या होगा, कि पाप आप जिस company में काम करते हो, तो आपको होँआपर salary मिलते हैं, पाप बोलेंगे yes, अब दूसरा question पता है क्या होगा, उस salary के इलावा आपके father को बहुत सारे फाइदे भी मिलते हो, उसको हम बोलते हैं, allowances कई पापा के मुझे निकला होगा, कि पेटे convince allowance, traveling allowance, helper allowance, HRA, house rent allowance, RFA, अगर आपके father government company में हैं, फिर तो हजारों फाइदे हैं, प्राइवेट में हैं, फिर भी कुछ फाइदे हैं, तो उन फाइदों की taxability भी salary में आती है, It means, जिस दिन हमारा salary का chapter complete होगा न, उस दिन आपने father की income जाके निकाल दिना, वो ही income आएगी जो आपके father का C.A. निकालता है, तो यह symbol सी बाता है, जैसे chapter complete होगे, आपके घर C.A. गायब हो जाएगे, सिंबल सी बाता है, अगर उने वो C.A. पॉइंट किया है, तो आप उनका काम करोगे न, क्यूंकि अगर आपको salary की income निकालना आ गया, आपके father की salary की income है, तो आपके father C.A. को 2000 पे क्यों दे भाई? रिटन फाइल करने में कैसा है? रिटन फाइल करने 5 मिन लगते हैं, और 5 मिन के रिटन फाइल करने के C.A. मूफ आरकर 2000 पे मांग लेता है, और आप 2000 दे भी देते हो, और वो 2000 क्यों मांगते हैं, कुछ भी नहीं, क्यूंकि आपको नहीं पता return फाइल कैसे करनी है, उसको income calculate करना आते हैं, और अगर वो ही salary का chapter आपने पढ़ा कि allowance कैसे होते है, taxability कैसे होते है, rate कैसे निकलते है, सारे income आप खुद नहीं निकाल सकते हैं, तो जिन दिन के father कहीं पर भी काम कर रहे है, chapter लगेगा salary का, taxability कैसे होगी, वो सारी बाते में आपर देख लेगे, समझ में आत एक एक घर है, क्या कोई बच्चा सोच के बता सकते हैं, इस घर से मैं कैसे कैसे income कमा सकता हूँ, एक तो rent आ सकता है, और, sale car भी सकता हूँ, तरक बात में सोच के बता हूँ, अगर आपके father के बास एक घर है, मालो आपना घर personal नहीं है, एक कोई दूसरा घर है, family के साथ रह घर खाली पढ़ है, उपर कबूतर बैठे है, खाली गर में नोर्म लेसा ही होता है, अच्छा अब आपके father ने वैसे किस दिन बैठे थे, चार-पास लोगों के साथ, तो बात छिड़ गई, कि यार, समझ नहीं है रहा, वो घर खाली पढ़ है, तो क्या करें, दोस्त ने ब बोला, भाई किराय पर लगा दे ना, लक्षमी नगर में इतने किराय दर घूम रहे हैं, बच्चे आते हैं, और तेरा घर भी लक्षमी नगर में, उसने का बात तो सही है, भाई कितना किराय मिलेगा, उसने का भाई इसका 15-20 दर किराय मिल जाएगा, आपके father ने बोला चल पीछे से अलगी होते हैं, अब सोच के बोला, आपके father ने trust किया, किराय पर दे दिया, अब जब वो किराय पर दिया, दो-तीन महीने सही था, फिर किराय देना बंद कर दिया, जब किराय देना बंद किया, फादर किराय लेने के लिए किराय देने का आजो अंदर, पापा न त्यार नहीं है, दो क्रोड की प्रोपरिटी मेरे दो गई, अब क्या करें, इस बड़े मैं घर बेच देता, तो आपके फादर ने बोला नहीं नहीं भाई, दो तीन काम रेटे के साथ हुएं, मैं इस घर को बेचूंगा, आपके फादर ने घर बेच दिया और वहां से कुछ प्रोफिट आ गया, दूसरी इंकम होगी यह, तीसरी इंकम क्या होती है, आपके फादर का बिजनस ही घर किराये पर देने का है, आपके फादर एक प्रोपरिटी डिलर है, ये भी पोसिबल है, आपके फादर प्रोपरिटी डिलर है, लोगों की प्रोपरिटी किराये पर च मेरे फादर कुछ अलग काम करें थे और किराये का ऐक प्रोपरmट चड़ा देती मलब किराये पट कर दी. इस घर में इंकम 4 तरह तरह से दख़ी है, पतानेयाерт आपको दिखुर है, मुझे तो दिख रही है है सबसे पहली income एक rental income है, दूसरी income sale वाली है, तीसरी income भी rental है, चोथी income sale वाली है, इन दोनों के अंदर क्या similarity है, दोनों में मेरे फादर का बिजनस है, एक business घर किराइपर लगाने का तब किराइपर दिया, दूसरे के बिजनस के है घर sale purchase करने का तो sale कर दिया, और इन दोनों case म इमेजन करना ओकर आप outta पमिजन करके के चलोगे लाइफ में कभी गलती ने करोगे प्श्किल कुछ नहीं होता, सिर्फ मुश्किल यह होती है यहान से अगर स्कुछ सब कर तरह को सक कर बनगया। सोच कर बोलना नॉर्मल केस है। आपके बार कुछ अलग काम कर रहें, एक घर खाली पड़ा था, किराय पर च्रा दिया तो किराय की जो income आईगी क्या फादर की salary income है सोच के बोला क्या फादर की salary income है क्या capital gain की income है क्या other source की income है किस चीर की income है house property, ये income house property की है मेरे फादर ने घर sale कर दिया बड़ मेरे फादर का business sale purchase का नहीं है तो क्या वो income house property की है ये capital gain की है capital gain की है capital gain का मतलब होता है capital asset बेचने से जो income आती है उसको हम बोलता है capital gain इस case में हो, मेरे फादर का business है घर, किराय पर देने का वहाँ से मुझे किराय की income आ रही है house property है business की ये PGP PGP की full form होती है profit and gain from business or profession सोच के बोला अगर मेरे फादर का business ही घर किराय पर देने का है वहाँ से आने वाली income मेरे फादर किस की बनेगी business की तो बनेगी और अगर मेरे फादर का business sale purchase करने का है आपने बोलना वहाँ से आने वाली income अगर घर किराय पर देने का business है तो बिजनस की इंकम है अगर business नहीं है फिर तुने घर किराय पर दिया house to party सर क्या फरक पड़ेगा कहीं पर भी जाए मैंने क्या बोला बहुत फरक पड़ेगा क्योंकि दोनों के रेटर लग लग होती तो सबसे बड़ा मुदाना टेक्स निकालना तो बहुत दूर की बात है यह नहीं कि chapter 1 चलो बहुत इंकम ऐसे निकालना है टेक्स निकालना है काम खतम हो गया उससे पहले यह तो बताओ इंकम जाएगी कहां पर क्योंकि पेपर M.C की उजज़र सब्जेक्टी पेपर नहीं है यह बास समझ लेगा पर कहां से बनेगा मुझे भी नहीं पता वो कोशन क्या बनाएगा मुझे भी नहीं पता और जो बचाब बेसिक छोड़के जाता है उसको लगता है बड़े बड़े चैप्र कर लूँ बेसिक से कोशन आगए फिर क्या करोगे तो सिंपल सी बता सबसे पहले यह पता हो कि भी या इंकम बाइफरकेशन किस हैड में होगी सबसे पहले हमारा यह कुशन बास्वान में आ रही है तो फटापट से मुझे बोल देना सेलरी में इंकम कौन से जाती है जी कौन सी जाती है, employer और employee, house property में, rental income सारी, सारी rental income house property, सारी, यह रो business की ना हो, business की ना हो, उसके बाद फिर तीसरा चेप्टर हमारा आता है, PGP का, यह समर्ण में आ गया, इसमें कौन सी income जाती है, business और आपके फादर की दुकान है, किसी के है फादर की दुकान, वाजिबा, इन सब के फादर की दुकान है, सोच के बोलते हैं, इनके फादर की income salary की है, यह घरता के salary की head बोल देंगे, salary की head बोल देंगे, business का, आपके फादर CA है, आपके फादर CS है, और, ना, ना, PGP, ना, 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 सर, यह बाध्यारक ना, CA, CS की हमेशा income, PGP के इंदर, यह गलत बोल आपने, क्योंकि अगर वो किसी company में काम करें, salary की income बन जाएंगे, उनकी, मैंने क्या बोला, जल्द भाजी नहीं, जल्द भारी क्यों नहीं, गोला बरने है, और अगर एक बार गोला भर गया, साफ नहीं होगा, वो, क्योंकि पैंस सो गोला बरा गया, यह सब एक्टीव न करने वाले है, तो मुश्किल कहां से बनेगा कुछ नहीं पता, हर लाइन में जब भी आप पड़ो कुछ सोच के बढ़ो कि उसने question असान तो नहीं दिया, वो कुछ ना कुछ पाइंट तो होगा, तो अगर मैं CACS हूँ, मेरी income salary की बन सकती है, पर अगर मैं कहीं business professional करो मेरी इंकम किसकी बनेगी, PGP की, उसके बाद capital gain की income क्या जाएगी अगर asset को sale कने से income आती है, अचा हमेशा sale की इंकम capital gain आती है, या वो depend करता है, किस पर depend करता है, आपका business है या, अगर मेरा business sale purchase करने का तो, otherwise कहां जाएगी, capital gain, बस यह बत्यांद, तो मुरे फटा पर से बोल तो इतना पहले तो यह बताओ, accounts वाले, क्या बोलते हैं, सारे खर्चे, credit, very good, सारे खर्चे, credit, मैं लिख लिए, भूल जाओंगा, मैं, नया rule बनाए, नाला, सारे खर्चे, credit, debit, और सारी income, सारे खर्चे, सारी इंकम, सारे खर्चे, सारी इंकम, सारे खर्चे, सारी इंकम, इंक इंकम बेस्ट वाले करें देखना पड़ेगा अचा इंकम थाले क्या बोलते हैं इंकम के आने के 500 है या जाने के जाने के आने के तो अल्लिम्टीड है है कि सर इंकम कहां से आएगी मुझे भी नहीं पताना एक बात मैं सोच के बताना कि इस ब defense Character नोट गिर गया है यहां सरे मानल यांप एक पोड़ लखत थे न तो इस बच्छ ने देवार होसकता आ आयसा कि बारो चैनल LOOK जेब में था तो हमने यहां पर डाल दिया, अब हमें धियान नहीं रहा, जब यह क्लास में बैठा, इसकी जेब यह पोकेट थोड़ी लूस थी, तो यहां से ऐसे करता-करता, ऐसे गिर गया, पंखा चल रहा था और यहां तक आ गया, लाला चाहा लप-लप, मैं जब अंदर आया, तो मैंने 500 का नोट देखा पहले तो, मैं तो बच्चे देखी नहीं क्लास में कौन बैठा, मैंने 500 का नोट, अच्छा, अब मैं को लगा 500 का नोट किसी का दो गीरा है, अब हुआ क्या, मैंने अपने मन में परातना स्राट कर दी, कि हे भगवान, ये 500 का नोट उस पढ़ाना स्राट कर दिया, और बार बार कभी में ऐसे, नोर्मल, अब ऐसे मैंने पढ़ाना स्राट किया, क्लास खतम हो गई, जैसे ही क्लास खतम हुई, सब बच्चे निकले तो मैंने क्या किया, यहां से उठाके ये 500 और जेब में डाल दिया, अब सोचके बताना सर, ये 500 मेरी जिब में हैं, क्या ये मेरे सेलरी की इंकम है, सोचके बोलना, ये मेरे rental income है, अच्छा मेरा business है no उठाना, मेरा profession है, पैसे उठाताएओं भार, सिढकोबे, क्या मेरे PGP की इंकम है, सोचके बोलना, capital gain की इंकम है, किसकी है, That is other source. अधर सोर्स का मतलब किया है, जिसको कहीं मोत नहीं मिलेगी अधर सोर्स, सिंबल जी बाता है, अधर सोर्स का मतलब पता है किया है, आपने शायद एक मूवी देखियोगी, शारुख वान के एक मूवी थी, मैं हूना, और किस-किस ने मूवी देखी हैं वैसे, मैं हूना, किस- income कहीं भी taxable नीं होगी ना मैं हूँ ना वो सारे income मुझ में taxable वो यही तो कह रहे है other when वो मुझं क्या है कि भी यह जेंकम वी हो सेलरी में में इनि house property में नि business में है कैपिटल गेर में कहीं भी ने हैं मैं हूँ ना वो सारे income other source में तो ओल्वेज यह बात ज्याने रहा है, income tax में, income tax में, income tax में, 5 head होते हैं, जिसमें से 4 head तो होते हैं, specific और एक head होते है, जर्नल, यह बच्चा बोल रहा है, कि सर मेरे फादर की FD है, वहाँ से interest आ रहा है, other source की income है, क्योंकि ना तो वो salary है, ना business कुछ भी नहीं, सर मेरे फादर सटा खेलती है, other source की income है, मेरे फादर ने किसी company के share purchase किये, dividend income आ रही है, other source की income है, सर मेरे फादर ने मानलो, for example, मैंने क्या अभी, dividend income हो गया, interest की income है, मानलो, interest FD से नहीं है, diventures का है, किसी loan का interest है, वहाँ से मुझे interest आ रहा है, तो किसकी income, other source की, simple सी बात है, कि जो income आपकी, ऊपर किसी चार head में taxable नहीं होगी ना, वो सारी income अदर source में आ जाए, last time मुझे भी हाँ तर गरिवाइस करा दो, इतना बोल देना, income tax में कितने head होते हैं, आवाज ने आती है, कितने, पहला, आवाज आज़े, पहला, दूसरा, तीसरा, चोथा पांचवाँ, ये income के आने के source हैं, जाने के, आने के source कितने हैं, unlimited है, ये बद ज्यान देना, income आएगी कहां से, मुझे नहीं पता, जाएगी कहां, ये मुझे पता है, अगर कोई आज के बाद ये पूछ ले, कि income के आने के source बता, तो बोल देना, unlimited है, जाने के source पांच है, या तो income salary में जाएगी, या house property, या business, या capital gain, और अगर वो income कहीं भी taxable नहीं होगी, तो सारी कहा जाएगी, other source की बाइगा, ठीक है, अच्छा आप सुना ध्यान से, ये 5 head तो भईया सबसे main है, और ये पूरा base है, ये लगा लो, अगर आपको tax में कुछ आगे जाके काम करना ह और ये 5 head आपको नहीं आते, आप भूल जाब को tax कभी आएगा, क्योंकि एक आदमे की जब भी total income निकालनी है, आप खुछ सोचो इसमें तो कोई income होगी, और अगर आपको ये ही नहीं निकालना आता, आप income tax क्या करोगे, तो ये 5 chapter सबसे main है, बट इन 5 chapter को समझ में तब आ पांच से, ये तो समझ में आगया, इंकम tax में 5 head होते हैं, ये 5 head है, income हमें यहाँ पर डालनी है, और ये accounts वाला काम नहीं होता, सारी income उठा के जिगहाँ पर डाल दो, income tax में अलग-लग income जाती है, क्यों जाती है, क्यों जाती है, क्योंकि सब के अलग-लग rate होते है, अच्छ पांच साल पेले, जो मैं उस्टेम C.A. बना, तो C.A. बनने के बाद, उस्टेम में ये काफी छोटी थी, 20 साल का था उस्टेम, तो मैं C.A. बना, ओवे से बाता है, आप C.S. बन जाओगे कुछी घंटों के बाद, जो हम C.S. बनोगे ना, तो C.S. बनने के बाद क्या ये कई बार मैं बच्चों से बूस्ता हूँ कि एक बात बताओ, C.S. क्यूं कर रहे हो, सर पापा का ड्रीम है, एक रिस्पेक्ट मिलेगी, एक गुडवी लोगी, वो सारी बाते बेकार हैं, सिंबल बाते पैसा कमान है, मैं आपको गुडवील पूरी देता हूँ, मैं पू बाते हैं, वो एक अलग है, बड़ सिंबल जी बाता है, हमें आपने ड्रीम्स बुरे कर रहे हैं, वही जो लाइफ में ये आज है, वो लाइफ मुझे दुवारा नहीं जीनी, कुछ बढ़िया लाइफ जीनी है, उसलिए आप C.S. कर रहे हो ना, नहीं तो आप फिर यहां आप अच्छे काम करोगे, बड़ साथ में ऐसा भी काम करोगे, जहां से पैसा भी आएगा, आप सुना ध्यान से नहीं मैं C.A. बना, तो C.A. बनने के बाद बोड़ी प्रेशर अपना भी जोब करना है, तो उस टाइम हमारी आटिकल शीप होती है, C.A. में तीन साल की, तो जाके आपको CS की डिगरी मिलती है, ऐसा नहीं है कि CS professional के लिए होके तो CS बन गए, उसके बाद आपको 15 महीने के आटिकल शीप भी करनी होती है, मैंने आटिकल शीप अपनी complete की, और फिर अपना job में, starting से मेरा था कि मुने job नहीं करनी, मुझे अपने teaching profession के अंदर आना है, ज पता है, क्या ना मैं, IC, SI, full form पता है, इंस्ट्री ने कई बार नहीं पता होती ना कई बच्च म, क्या उता है, computer science, क्या, company secretary of, क्या बार सुने, आपने CS को computer science भोल देते हैं, सबसे बड़ा कोशन की स्कूले से कर रहा है, यहां दिल यहां ओते हैं, यहां लगती है, सर यहां जूरिया चलाती है, जब एक कोशन सुनते है, कि स्कूले से कर रहा है, अब नोगों क्या समझाएं, कि स्कूले से कर रहा है, उनको नहीं बता है, फिर यह बोलता है, दिली से कर रहा होगा, अब उनको नहीं पता है, एक ही institute है, यह private course है, एक correspondence है, उसके अंदर हम सब यहां है, अचा अब सुना ध्यान से, वो हमारा institute हमारा था, आई सी ए था, तो आपके ICS हो हमारा ICS काना, दोनों का campus placement होता है, जब हम वो CACS बन जाते हैं, जब मैं CA बना, तो उस टेम campus placement हुआ, काफी सारी companies आई, उसमें से company ने मुझे shortlist किया, अब shortlist करने के बाद काफी सारी company हमें स्लेक्ट करनी होती है, पांच, आपके साथ भी ऐसा होगा, आएंगी 20 company और 20 ने बोला कि आप मेरी company में आऊ, बट आपका option का 5 से 6 company का, ऐसा ने कहीं भी जाकर interview देदो, मैंने 5 company select की, मैंने कर इस इस company में जाऊंगा, जहां का packet अच्छा था, मैं एक company में आपने अच्छा था, अच्छा था, उन्होंने इंटर्व्य लेना स्टार्ट किया, इंटर्व्य क्लीर हुआ, उनका packet उस्टम 16 लाख रुपे था, आईटी से company जब इंटर्व्य लिया ना, इंटर्व्य स्लेक्ट हो गया, उन्होंने आपकी जोइनिंग है, मैंने जोइनिंग नि मिल रहे हैं, और आपका पैशन, टीचिंग का है, बिजनस का है, आप सो बर फिर दुबारा सोचोगे, क्योंकि वहाँ भी टाइम लगेगा सर, और यहाँ 16 लाख ख़ए मिल रहे हैं, वहाँ 16 लाख पे कब पहुंचोगे, वो नहीं पता, यह 16 लाख आज मिल रहे हैं, तो ह 90 बचन बचा जोब में जाता है, क्योंकि इन स्टेंट पैसा होता है, तो मैंने का 16 लाख है, मैंने सोचा बट मैंने का नई विविक, तेरा पैशन यहाँ का नहीं है, चल, इस में मत जा, तो अपना टीचिंग लाइन के अंदर में स्टार्टिंग से आ गया, बट माल लो, उन्होंने बोला 16 लाखर पे, अगर मैं उस कंपनी में जोब करता, मेरा पूरी क्लास से कोश्चन है, मैं उस कंपनी क्या बन जाता, जो 16 लाख वो मुझे कंपने देती है, मेरी इंकम किसकी होती है, ये बात कलियर है, लो जी मैंने माल लेते हैं, मैंने यहाँ जोब करना स् कभी लेट शिफ्ट होगी तो बात अलग है बट नॉर्मल टाइम में 11 सचे थी सेटेड़े संडी होफ था जब मैंने यह जोब करना स्टार्ट किया आपको बता हैं सीए बनने के बाद या सीएस बनने के बाद ना माइन पहले सेच चलता है क्योंकि अब माइन में पढ़ने माला प्रेशर नहीं होता तो मैं सीए बना माइन ते चलता हो गया यहनुक्त बात पता तो ग्यारा बट जाता है छे मज़ा तो कर रहे तो सुभे ग्यारा बट वस वो तो सोह रहते हैं फिर छे मज़ आएगा, फिर आगे लेट जाएगा, कर कर जिनकी बरबाद कर रहा है। बई कुछ ऐसा काम कर कि तेरा टाइम यूज हो। मैंने ऐसा करता हूँ बई, देखता हूँ क्या बिजनस स्टार्ट करूँ। मैंने रिसर्च करना स्टार्ट किया, लक्षी में मैं स्टार्टृंग से रहाता, क्योंकि स्टार्ट इए ही था। मैंने मैंने देखना स् posible क्या करूं क्या करूं फिर मन में घ्र शेयं कारबं की चाहे के दूकान खोले ते ऐसे बहुत सारे बच्चे होते हैं वह Ideally बाला भागति हैं और चाई की दुकान पर जुरूर खड़े होते हैं और साथ में मठी और फेन भी खाते हैं मैंने बहुत अब ऐसा करता हूँ मैं बिजनस स्टार्ट करता हूँ मैंने लक्षमी नगर के मेंट्रों के निचे जगा देखी और एक अपना ठेला लगा लिए अपना रीडी लगा लिए सोचके बोलना सर मैं सुबह 10 बस तक चाई की दुकाने बैठता था फिर जोब करन जाता था फिर शान को चाई की दुकाने बैठता था सोचके बोलना अब जो मेरे को वहाँ पर 16 लाख रुबे की इंकम आ रही है कि यहане मद्हिँ थ्क फॉट सकतर दोड़ने कि मुझे Muni कि संट पॉर चाय की दुकान से रोगने और यहां कि सेलरी है है या बिजनुस किया बिजनस कि ना अच्छा अब सुना जहां से एक तुम मुने चाय की दुकान से इंकम आगी, यह मेरी बिजनस की बन गई, यह मेरी इंकम बन गई, सेलरी की, अब हुआ क्या है, एक साल गए, दो साल गए, पैसा थोड़ा बहुत आना स्टार्ट हो गया, मैंने घर लक्षिमिन अगर मिले लिया, छोड़ा सा घर लिया, कि म अपना वही बच्चे आते हैं, काफी सारे, मैंने बाहर लगा दिया, टूलेट का बोर्ड, बच्चों का फोन आए, मिर पास मैंने का जी कोई, दिकतनी है, मैंने किराए पर लगा दिया, दस जार महीना, जो मुझे वहां से किराया आ रहा है, सोच की बोलना, क्या मेरी सेलर गर पर्चेस किया, बट मैंने पर्चेस करने के बाद वो सेल कर दिया, और जब मैंने वो सेल किया, तो क्या वो इंकम सेलरी, हाउस, टोड़ी, बीजी, पे, कैपिटल गेन, ये इंकम मेरी कैपिल गेन किया गए, अच्छा, अब हर तरफ से मुझे पैसा आ रहा था, हर आदरी, 16 लाक मिल रही है, बढ़ते बढ़ते 20-25 लाक हो गई, रेंटल इंकम मेरी बच्ची बढ़ गई, चाए की दुकान मेरी चल पड़ी, क्योंकि बच्चे बहुत, कि उनको लगा नहीं हा, क्या, मैंने क्या किया, अक्चिल में न, कॉमबो फ़र निकाल दिया, 10 हो गया, अब चाए कि दुकान का बिजनस मेरा बहुत अच्छा हो गया, ठीकरी, उदर से मेरी कैपिल गेन की मोटिंग कमांगे, हर तरफ से पैसा ही पैसा मेरे पास आरा था, आपको पता हो, जब आदनी के पास पैसा बढ़ जाता है न, तो आदधी भी अच्छा हो जाती ह और इतने दे को लाख मिलेंगे, मैंने का नहीं है, इसके बसते ने करें, लगा दे भाई, मैंने जल पैसा तो लगा देती है, जब मैंने वहाँ पर बैटिंग लगाई, तो उस केस में माल लो, बाइचास मेरी किसमत अच्छी थी, और माल लो उस बिन मैं 60 जीत किया, सोच क मैंने 5 साल हो गए, अच्छा खासा पैसा कमाते हो, तो घर से एक प्रेशर आता है, किस चिरगा, कि हाथ पिले कर दी जाए, ओविसी बात है, बच अगर आप तो हो गई, मैंने का ने एक प्रेशर आता है, खुद का चाहिए मन हो या ना हो, प्रेशर तो आता है, अच्छा वही 5 साल हुए, तो घर से प्रेशर आना स्टार्ट हुआ, कि वेक अप्सू सही है, सैटल है, अच्छा पैसा कमा रहा है, तो ऐसा कर दे तेरे हाथ पिले कर देते हैं, मैंने का नहीं मैं को हाथ का ले करवाने हैं तो कह रहें ना लाइक, मतलब हाथ शादी का टाइम हो गय हैं और अपना सही है, यह टाइम सही होता है, मैं का चलो ठीक है, अच्छा अब फिर मैंने मेरी मजर पापा ने जब ज़्यादा प्रेशर गना स्टार्ट किया, तो मैंने उन से एक बात बोली, मैं का ठीक है, चलो आप कह रो शादी कर लेते हैं, बट मैं का लड़की रो च तो मैंने का मुझे ता क्क टेरा है, यहां आई यह नहीं है, अब आगा टाथ, तो मैंने का रहूरा ह। से तो मैंने का निमुझे टेक्स बेंडिंग करनी है उसने का टेक्स मैंने गए कोई लड़की देख लो और अपने जो हाउस फॉइफ नोर्मल लो की यहां रहते हैं कोई दिक्कत नहीं है आपको पसंद तो मुझे पसंद रहा ठीक है अब शादी हो गई अब शादी जब हुई तो एक दिन हम वैसे बैठे थे शाम को तो मैंने का रही है आप कुछ कमाते तो हो नहीं है और मेरी तिनी सारी इंकम है मैं इतना टेक्स पे कर रहा हूं क्यूं ना मैं अपनी कुछ इंकम आपको बाई फरकेट कर दो उसे रूब है प tex लगाते हैं आदमी को ने डाई-लाख रूपी कहते हैं तो मेरे इंकम बहुत चाहदे हैं तो अगर ने उसका कुछ पॉर्शन तुमारी इंकम में शो कर दू, तो मेरा क्या होगा tex बच जाएगा उसने का आप में दिमाग तो है। मैंने का और क्या। क्या वो क्या लगाँ तो थो एसने का मैंने का वो ही तो कि मैं तीज ही तो कहरा हूं टेक्श प्लेइनिंग करनी है. अब जब उसके राया उसके पास आएगा उसकी इंकम आएगी उसकी इंकम कम होगी रेट कम लगेगा मेरे इंकम में जादा लगता क्योंकि मेरे इंकम बहुत सारी है अब जब गोर्मेंट ने ये बात देखी ना गोर्मेंट ने का अच्छा कि ये काम चल रहा है बना लोग क् रहे हैं अपने दोस्तों को income divert कर रहे हैं उस सारे diversion को रोकने के लिए income tax में चेप्टर लेकर आगए clubbing of income और clubbing of income में क्या लिखा कि अगर जिस person ने अपनी income divert की होगी ना वो सारी income हम उसमें ही add back करेंगे उस person के हाथ में टेक्स नहीं लगाएगे अब सोच के बोलना जो मैंने अपनी wife को income divert की होगी तो क्या वो उसके हाथ में taxable है मेरे हाथ में taxable मेरे हाथ में taxable एक chapter यहाँ पर आगया clubbing of income तो जो आपकी 5 head की income निकली है ना उपर उसमें ध्यानक ना अगर आपने में लोस हुआ मेरे सिंबल साइक कोशन है इधर देखो ज्यान से केस आपके फादर काई है माल लो एक यह person है Mr. X ज्यान सुना मैं अपना example लेता हूँ तक इसको बुरा ना लगे माल लो मैं यहाँ पर हुझी मेरा CA का profession है टीचिंग का profession है आप मेरे बस पढ़ने के लिए आई हो यहाँ से मुझे पांस लाख रुबे की income आई माल लेते हैं साथ में मेरे एक चाय की दुकान भी है यह मेरा बिजनस है अच्छा चलता था बहुत बट पता नहीं क्या हुआ किसी दिन कुछ बच्चों के तिवियत खराब हो गई कि चाय और मेरी वरसे नहीं मारए नहीं बट सुबेब прекрас की चाय पी थी और वह quality भी नहीं रही कुछमा कुछ दिक्टत है उस्वे था बाद फे लाद zij कि टीचिंग से इंकम पांच लाख की एक लाख का लोस है, गोर्मेंट ने बोला विवेक लाख टेक्स लाख, मेरा पूरी क्लास से कोश्चन है, अब अगर मुझे टेक्स पे करना है, तो क्या मेरी इंकम पांच लाख मानू या चार लाख मानू? क्योंकि अगर आप बोलोगे पांच लाख, इट मीज आपने क्या किया, उस लोस का ट्रीटमेंट नी किया, और अगर आपने बोला चार लाख, तो आपने क्या किया, लोस का ट्रीटमेंट कर दिया, अब बच्चा ये बात कहता है, सर मैंने कहा, सर क्या जो लोस हुआ है, क्या उसका income tax में treatment मिलता है मैं आपसे पूछता हूँ अगर ये 1,00,000 की income ना होकर 1,00,000 का profit होता क्या government आपसे tax लेती सोच के बोलना येस ये नो और अगर loss है और government ये बाद बोल दे हम loss का treatment नहीं देंगे तो कहीं ना कहीं हमारे उपर hardship है मैं government से बोलूँगा न government, government, government ने का क्या, मैंने का रही ऐसे, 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 ऐसे गूर्मेंने क्या हुआ, मैंने का एक बात मुझे बताओ यार, ये क्या मतलब है कि जब income थी, तो tax मांग लिया और जब loss है, तो कहरे जाओ ये क्या मतलब है, अगर ऐसा है, तो भाईया मैं income पर भी tax pay नहीं करूँगा जब ये सारी बाते लोगों ने उठाई, तो government ने क्या बोला, ठीक है, हम एक chapter बना रहे है, set off and carry forward of losses कि अगर तुमारी income है, और कहीं loss है, तो जो net income निकल कर आएगी ना, उस पर ही tax pay करना, और बताव चाहते किया, तो एक chapter insight किया, set off and carry forward of loss, ये हमें याँ पर पढ़ना पड़ेगा, ठीक है, तेको, जब भी आपने सुना है आस तक, income पर tax जाता है, पर income निकालना सान नहीं है, आपको सुमन में आ रहा हूँ कितने बड़े जंजट है, सबसे पहले ये देखना income किस head की है, उसके बाद ये देखना कहीं आपने income बाइफर के तो नहीं की, डाइवर्ट तो नहीं की, फिर ये देखना कहीं लोस तो नहीं है, इन सब को adjust करने के बाद फिर कहीं जाकर मेरी income आती है, पूरी क्लास से मेरी request है, तुरंक दूसरा, तीसरा, चोथा, पांचवाँ, अभी गई बच्चे बोलने ने सर, पहला, दूसरा, तीसरा, चोथा, पांचवाँ, ये income के आने के, आने के, अब सोचके बला, इन पांच head की income आ गई, फिर एगला chapter कौन सा आएगा, clubbing of income, फिर कौन सा आएगा, set of of lows, इसमें कोई दिक्कत तो नहीं, लो जी, अब सुनो ध्यान से, केस मेरा अगेन दुबारा है, पांच head की income को जोड़ कर, पांच head की income को जोड़ कर, मालनो मेरी income आई 20 लाख, salary, housework, सब को जोड़ दिया, मैंने, सब को जोड़ दिया, income मेरी 20 लाख आ गई, एक सान की, मैंने कोई income divert नहीं की, मैं अच्छा इंसान हूँ, कोई चोरी नहीं करता, कोई income की planning नहीं करता, मैंने कोई income divert नहीं की, तो clubbing का chapter मेरे उपर नहीं लगे खा, क्योंकि मैंने divert नहीं है, वैसे आके बैठ जागे हो, आ रही है न, हाँ, 20 लाख की सारी income और 8 लाख के मेरे लोज, net income कितनी बची, 12 लाख, इस पर मुझे tax देने की बात हो सकती है, क्योंकि net income मेरी 12 लाख बची न, अब जब मैं ये 12 लाख रुपे लेकर government के पास गया, ये मालो मेरे हाद में 12 ल तो government ने का भई तुने income कैसे निका ली है, मैंने कर ये 5 लाख की income, मैंने income divert की नहीं थी, और 8 लाख के लोज थे net income मेरी 12 लाख का गई, तो 12 लाख की income मेरी बची उस पर आप tax ले लो, उस लेका इधर आ, एक साल में कितने रुपे कमाता है, मैंने कर इस साल तो वैसे मेरी income कम कम आई है, बट मैं एक साल में 20 लाख रुपे कमा लेता हूँ, कर एक घर में कोई कमाने वाला दूसरा, मैंने कर नहीं सिर्फ मैं ही हूँ, कि घर में मलब जो 20 लाख रुप आते हैं, उन से ही मेरा परिवार चलता है, तो 20 लाख मेरे यही है, उस ने का तरी life का insurance है, मैंन अगर बाइकस मैं कल मर जाऊं, 20 लाख राना बंद हो जाएं, परी family कोन समभा लेगा, उस ने का तरी health का insurance है, मैंने का मुझे क्या तकलीफ है, उस ने का तकलीफ है, उस ने का तकलीफ है, क्या ब्रोसा, तो को intimation थोड़ा देगा, कि मैं आ रही हूँ, प्लीस आपने आपक कि अफस तो ने होगा न, क्या तरी health का insurance है, मैंने का नहीं, उस ने का भाई कर क्या रहा है, लाइप आ इंसरेस्ट तेरा नहीं है, health का insurance तेरा नहीं है, कमाने वाला तु है, क्या कर रहा है, अगर कल को कुछ हो गया, तिरी family कै जाएगी, तुनने कुछ सोचा कभी, मैंने का नहीं मतलब क्या करूं उसने का भाई हमारी स्कीम है कुछ हमारी याज सिर्फ इंस्वर्स की स्कीम है तुमपर हर साल कूछ पैसा डाल, ताकि अगर कल तू मर जाए, तेरी फैमिली को कुछ लाक तो मिले, और इतने लाक मिले, कम से का मों सरवाई भी तो करे, अभी तो तरह कुछ भी नहीं है, मैंने का उसका फाइदा क्या होगा, उसका फाइदा यह होगा, तुने जो पैसा उस पोलिसी में लगाया ह होगा ना, उस पर हम tax charge नहीं करेंगे, इसको हम income tax में बोलते हैं, deductions, शायद आपने कभी metro पे थोड़ा ध्यान दिया हो, नहीं दिया तो आज के बाद दो गया, आपने कभी देखा हो, जहां पर advertisement लगती है, metro में, महां कभी देखना लिखा होता है, PPF, LIC, जिंदिकी के सा इसके incentive मिलते हैं, मैंने का अच्छा, उसने का हाँ, आज आप जहां सुना, अब यह 12,00,00 में से, एक लाख मैंने policy में लगा दिया, उन policy में लगा दिया, तो अब मेरी income 12,00,00, टेक्स बेल है 11,00, ऐसे निकलती है total income, अभी तो आगे लाख हमें करना है, आज तो सिर्फ मेर परचान करा रहा हूँ, कि मैं टेक्स पढ़ना किया है, क्योंकि जो आपने एक word सुना ना, कि income पर tax, तो सर इंकम ऐसे नहीं निकलती, यह 100 रुपे कमाई और 100 पर tax दी दो, यह 100 रुपे ग्रोस इंकम है न, आपने मुरे फीज दी दरज़ार, वो दरज़ार मेरी income थोड़ तो इंकम वर्ड सुनना और इंकम निकालना, यह बहुत बड़ा मैटा है, आई होब आपको मेरी बस नमर में आ रही है, ठीक है न, तो यह सारे चैप्र आपके पार्ट टू में आती है, ठीक है, तो आप हमारा बेसिक क्लियर हो जाएगा, रेजिडेंशल खतम हो जाएगा, पिर हम main आएगे, भया, पाँच, हैड कोन-कोन से है, क्लब Vaink क्या है, लोस क्या है, यह सारी बात है हमारी आती है, ठीक है, तो यह सारी बात है, ठीक है, तो यह देखो हो यह हमारा part number 2 है, 30-40 number का यह आता है, बचे गार और भी है का income tax में, और बी है, एक last part है, part number 3 एक आपने शायद एक नाम सुनाओंगा TDS किस किसने वाराना मत सर पहली क्लास है किस किसने नाम सुने टीडियस चलो और किस किसने कभी नाम नहीं सुना यार ऐसे गेम खेलने का मज़ा नहीं आएगा देखो आपको पार्टी स्पिर तो करना पड़ेगा क्योंकि अगर मैं बोलता रहूँगा ना मुझे तो सारा टेक्स आता है पता आपको पता है मैं आपके लिए हाँ पे आया हूँ और बिलीव में अगर मैं बोलूँगा आप सुनोगे में अगली क्लास ऐसी नहीं है सोरी फिर आप को मैं बुरा लगूँगा मेभी अपने अगली क्लास में ना हो बड़ आपको यहां के बोलना बड़ेगा क्योंकि यतना आप बच्छे एक अभी उठके जा रहा है बच्छे करें मैं तो भी जा रही हूँ जाओ चलो मैं यह कहना जा रहा हूँ कि अगर आप पार्टी स्पिट करोगे तो अगर फाइदा आपका ही हो तो प्लीज जब मैं यह नहीं कहरा कि आप अंसर दो बस यह से नो का मुझे बता दो किस-किस बचे ने नाम सुना है कभी भी कहीं पर कैसे भी टीडियेस चलो और किस-किस ने कभी यह नाम सुना ही नहीं है टीडियेस कोई दिक्कत नहीं है वाला 100% ट्लास ते सुना है, TDS, चलो फिर बताओ होता कि, Tax Reduction at Sources, TDS होता है Tax Reduction at Sources, GST होता है Goods and Service Tax, ना लायक, फुल फो निभूली, TDS, होता कि, माला कभी कुस, अच्छा चलो, बच्छा कहा रहा है, आपने कहा था, सुना ओ, यह मुक्रो मतमा, तबिया मात ख़़ा नहीं कर रहे हैं, यह हमें डर था, कि अगला कुशन आपका यह होगा, फिर बताओ, चलो, इधर सुना, मैं आपको बताता हूँ, सबने नाम सुना है, TDS, अब सबने अगर नाम सुना है, TDS, इसकी फूल फो मोती है, Tax Reduction at Sources, यह वर्ट जो आपने कहीं सुना है, देखो, अगर ज तो कंपनी वाले मुझे salary पे करेंगे, तो government ने पता है क्या कि government ने, कंपनी के ओपर एक responsibility डाल दी, उसके ओपर एक responsibility क्या डाल दी, कि जब तुम अपने अंपर को salary पे करोगे ना, उसमें से कुछ tax काट कर हमें जमा कराओगे, उसको हम बोलते हैं TDS, सर क्या यह सरफ salary पर ही payment है, rent पर भी है, interest पर भी है, commission पर भी है, lottery पर भी है, professional fees पर भी है, सर किस rate से कटता है, कितनी limit के बाद कटता है, ये सारी बाते हमारी TDS के रेप्टर में आएगी, तो भले ये समझों कि TDS का मतलब पता है क्या होता है, कि जो आदमी दूसरे को payment करता है, उसको नहीं TDS देना, जो आदमी payment कर रहा है, उसको TDS काटना है, सर एक बाद द्वारा बोलना, जैसे इसको मैंने एक लाख रवे देनी है, गोर्मेंट ने बोला विवेग, जब तुसको एक लाख रवे देगा ना, तो उसमें से 10% तुने काट कर हमें देना है, मतलब कि मैं इसको एक लाख पे नहीं करूँगा, 90,000 दूँगा और 10,000 पे बे कर दूँगा गोर्मेंट को, इसको बोलतें TDS, ये क्यों कटता है, ये concept क्यों आया, ये सारी बात हैं मारी इस चप्टर में आएंगी, बसे समझाना चारा हूँ कि एक चप्टर आपका आएगा TDS कर भी, उसके बाद फिर एक चप्टर है Advanced Tax, आपने अगर कभी नाम सुना है तो अच्छी बात है नहीं, तो यहाँ पर आएगा चप्टर है Advanced Tax, एक सेक्टर हाँ, कई छोटे मोटे चप्टर और हैं, यह हमारा पूरा Income Tax है जी, ठीक है रि, तो टोडल तीन पार्ट में है, सबसे मेन पार्ट हमारा पार्ट टू है, सबसे बेस हमारा पार्ट नमबर वन है, और फिर एक हमारा पार्ट नमबर थे हैं Missilinious, यह तोटल हमारा आदतर ही Income Tax में, ठीक है, अब सुना जहान से यहां पर, इंडरेक्टेक्स में तो वही है, एक तो GST और एक कस्टम, 45 नमर का GST है, 5 नमर का कस्टम है, 28 चप्र हमें GST के अंदर पढ़ने हैं, और 40 पेज हमारे कस्टम में है, टोटल 50 नमर का हमारा यहां पर यह है, GST क्या है, कस्टम का है, सार से दो हैं कॉनकोन से, डारेक्ट और, डारेक्ट में कौन से कवर हैं, इंकम्तेक्स, डार्क्स में कौन से कवर हैं, इक में इंडरेक्स में, घिल्षी को और, पास DR, पास इंकम्तेक्स कितने नम्र का हैगा, पाँस नमर का पांसर यहां, कितने ra regulations, 50, जी अस ट câ्श्ट अगर बोले GST and custom कों से tax है? indirect और income tax कों से है? यह हमारे इसले बस में है तो total तीन वैसे हैं हमारे income tax, GST and custom बड़ उसकी nature दो है direct और indirect, ठीक है यह हमारा पहला पाइंट हो गया अब एक छोड़ाज पाइंट दूसरा है इधर सुनना धिहान से सबसे मेजर पाइंट जिसको मैं हर बार समझाता हूं बच्चे को समझ में नहीं आता या आता है फिर बहारा कि वो एक बात में रेक आता या आता है आपने जया सूझ आता है कि अधे आमेंडमेंट्स वो natin लूर्च सुनी और आपको बताओ आजकल तो मिछ यंदर भी बहुत आ रही है वर ago company लो विना ग्रां से दूसरा टै्इस बन चुका है क्यूं कि वह company worked 13 आ या उसके बाद इन्प भाई सर्व company लोक को तो इतनी amendments टेरेें इतनी amendments वह ईक तरह का सबीटिक फाइदा होता है रे जूम Tesendra का सबसे खतरनाक से उन पर कौन वच्छाों थै दिसेंवर सबसे खतरनाक जून वाले बच्चे तरी दिख्कत नहीं हो थे क्यों अगर 0.1v死 तो कोई दिक्कत नहीं है, जो टेक्स उसने अपढ़ा वो दिसम्बर में आएगा, जो दिसम्बर ने फेल हो गया, फिर फाइनेंस एक्टे चेंज हो गया, दुवारा से पढ़ो, अमेल्मेंट्मेंट्स, तो दिसम्बर वाला बच्चे के पास तो option ही निया, fail होने का, मैं दिखाता हैं इस तो इक बात मैंने पताना, आपने नाम सुन है, budget. हर साल budget आता है, पता आपको, किस के बात पता है, ये हैną budget आता है, चलो, शुकर थी रअचास बजट लाता कोई है Twin अंप्डेमला सिता जी कोई अचाट एक जो इरुन जेटली जी थे वो भी हमारे finance minister थे, अब उनका दिहान तो गया, तो वो अब वैसे, मलब, finance minister नहीं थे रिस टाम उनका दिहान दुआ, बट, शीरी मती, निर्मला सितर अमन जी हमारे finance minister है, अब इस टेम, एक बात मैं सोचके बोला, हर साल बजट आता है, और finance minister लेके आता है, कोई बदाएगा मैं लाइए पना 14 Фरबरी को आता है, परक्षा बंदन के दिन, कब आता है, 14 मार्च फर्सट वीक ऑफेव, थर्ड़ वीक ऑफेव, फोर्थ वीक ऑफेव, मार्च फर्सट वीक, मां 2nd week नेलाःक है रॉस्ट बलौ अब जो फर्स्ट-च Οलमॉस अब का फास्टर यह नहीं औरpee एक फर्वरी को चलो इथर सुना करेक्ट आँसर वैसे एक फर्वलुरी और हर साल हमारा बज़ना ना अटाइस फर्वरी को आता था जब इजिए की गुवर्मेंट नहीं थी उससे पहले, अच्छा अब आता है एक फर्वरी को, अब प्लीज जहान सुनना, अभी हमारा साल कौन स्टार्ट हो गया, 2020, 2020 स्टार्ट हो गया न, अब सोच के बोलना, 2020 इस साल का बजट कब आएगा, अभी हमारी तारीक कौन सी आज, 6 जैनवरी, य इस साल का बजट कब आएगा, फर्स फैप को इस साल का बजट आएगा, आपके एक्जाम जो क्लास में बच्चे बैठे है, आपके एक्जाम जून में हैं, और कुछ बच्चों के एक्जाम दिसंबर में, इस साल, इस साल दिसंबर जून दो यही तो बैठे हैं सारे और GST में भी कही चेंज आएंगे मेरा पूरी क्लास से कोश्चन है क्या इस बजट में जो चेंज आएंगे income tax में या GST में कही पर भी क्या वो हमारे जून के एक्जाम में आएंगे पहल तो ये clear करते हैं क्या वो जून के एक्जाम में आएंगे नहीं आएंगे येस या नो answer is no clear answer no अच्छा इस बाद लो चेंज आएंगे अभी इस बजट में जून में तो नहीं आएंगे क्या वो दिसंबर में आएंगे येस या नो answer is again clear no सर जून और दिसंबर दोनों में same finance act लगता है और ये हमारा इंस्टूट नहीं है CE के अंदर भी है CS के अंदर भी है CMA के अंदर भी है हमारा इंस्टूट जो है न वो ये बात कहता है कि हमारा एक बच्चा एक साल एक ही finance act पड़ेगा बना प्रैक्टिकल लाइफ में budget 20 लग जाएगा बट हमारे एक्जाम में नहीं आएगा December 20 तक अगर December 20 में खुदाना खास्ता आपका एक्जाम clear नहीं हुआ June 21 में फिर ये change पढ़ने पढ़ेंगे सारे बना ये change जो इस बार आएंगे न वो June 21 में आएंगे तो पहला तो आज ये mind में डाल लो क्यूं क्यूं डाल लो क्यूंकि आज जैसे आप बहार जाओगे बहुत सारे दोस्त भी ये मिल जगते हैं इस बार कब इजट आएगा और सरी बात मैं नहीं कह रहा आपका इंशूर्स साफ साफ clear है और मैं हर बार हर बैच में पहली class में समगाता हूँ फिर बचा पूछेगा क्यूं दोस्तों मुली कर दी या वो किसी वटसेप गुरू का मेंबर है उसमें पूछा गया सबसे बड़ी confusion market से create होती है दोस्तों से create होती है अपने mind से तो confusion create होती नहीं होती न यहाँ आप सबको समद में आ गया इस बार का budget नहीं आएगा confusion कब पैदा होगी बहाब जागे और मैं अभी clear कर रहा हूँ sir मैं दुबारा बोल रहा हूँ clear बोल रहा हूँ इस बार का budget जो आना है वो December 9, December 20, June 20 दोनों में नहीं आना sir क्या फिर हो हमें chain नहीं पढ़ने पढ़ो, knowledge के लिए पढ़ो सिर्फ knowledge के लिए, exam के लिए नहीं पढ़ने क्योंकि अगर आप class आगे पुछोगे न sir इस budget में ये चेंज आया आपने तो ये कराया था, मैं दुबारा बोलूँगा अगर June 21 में exam देने हैं तो आप पढ़ सकते December 20 तक exam है कोई यूरोत नहीं है, June 20 में है फिर तो जिरो बटा जिरो है फिर तो वो change आने ही नहीं है, पहली बात तो ये तो इदर देखो ध्यान से, अभी बात मैं लिखवा भी दूँगा आपके income tax में finance act 19 आएगा इसमें भी 19 आएगा मलत 2019 में जो budget आया होगा वो सारे change अब हमें पढ़ने है अब आपको पता है, जिनके हम अभी December में थे अभी दो दिन पहले, तीन दिन पहले जो भी खतम होगे अगर वो fail हो गए, उनकी खेर नहीं है क्यूं? उन्होंने finance act 18 आपड़ा होगा अच्छा, हो आएगा दूसरा, 6 महीने पहले तक की amendments भी आएंगी अब सोच के बोला अपने अपने देख लेना, अगर आपके एक्जाम जून में है तो 31 December आज क्या चल रहा है? आज क्या चल रहा है? तो जून वाले बच्चे आज ही कान खोल के सुल ले जो नीन के अंदर भी है आज ही कान खोल के सुल ले जून वालों के एक्जाम में जितनी amendments आनी है वो close हो चुकी है सारी close, क्योंकि दिसंबर तक की notification आनी है, दिसंबर हो चुका है Finance Act 19 आना है वो आ चुका है तो अब single amendment भी अगर कोई आती है जून वाले बच्चे तो एक नोर करके चलेंगे चाहिए वो किसी WhatsApp गुरूप में आए चाहिए वो YouTube पे कहीं देखें चाहिए वो कहीं पर भी देखें आखे बंद कर ली जाए क्योंकि 6 महीने पहले तक दिसंबर हमारा जा चुका है Finance Act 19 आ चुका है तो जून वाले बच्चे तो फुल आउट फुल क्लोज हैं उनके लिए कोई सिंगल चेंज बे बनेहनी आएगा दिसंबर वाले बच्चों का Finance Act आ चुका है बट नोटिफिकेशन 6 महीने पहले तो जिस तीस जून वो भी आनी है तो जिनके इस हम दिसंबर में हैं तो उनको मैं अभी बोल रहा हूँ कि जो हम चेंजिस पढ़ेंगे वो सारे के सारे दिसंबर तक के होंगे अभी इस 6 महीने में जो चेंज आएंगी उसकी आमेंडमेंट क्लास में बाद में लूँगा वो amendment notes आपको मिल जाएंगे उसके attention मतलो अब कई बच्चे बते क्या करते हैं इस 6 महिने की notification के चक्कर में coaching बोलते हैं नहीं हम बाद मिलेंगे ले लो सिरफ 10 page आपने बाद में पढ़ने हैं उसके लिए अपने coaching अगर delay की आपका बहुत बड़ा नुसान है क्योंकि सर्स लिबस बहुत वाइड है और अगर आपने दो दिन बाद रिविजर नहीं की exam में दिक्कत आएगी तो symbol सी बात यह है इतना बोल देना फटा बट से अब June, December किसी का भी exam है Finance Act कौन सा आएगा 20 या 19 और notification 6 महिने पहले तक की It means June वाले बचों के लिए December और December वालों के लिए June तो December वालों के लिए भी notification आनी है और June वालों के लिए सब कुछ आ चुका है उसके बाद देखो लिए GST में GST के अंदर भी सेम वही है एक तो GST Amendment Act 18 आएगा ये Amendment Act 18 है ये मैं संबना कि या मैंने 19 को लिखा ये Amendment Act 18 है आपको बताऊंगा इसका मतलब के है सेम उसके अंदर आने है और वो ही notification 6 महिने पहले तक की तो ये हमारी amendments है प्लीज दुबारा बोल रहा हूँ इसके इलाबा सिंगल चेंज मत पढ़ना क्योंकि एक्जाम में दिक्कत आती है और ये मैं नहीं करते है problem पते है क्या होता है कई बार आप चेंज पढ़ लेते हो जब वो एक्जाम आता है आप उसको फिर वो करके आते हो और फिर पता कि एक्जाम दर क्या कहता है बच्चा practical है और वो खुश ओकर फिर एक और अटेंप्ट देता है वो कहता है दुबारा नजी इसको दो क्योंकि इसका अटेंप्ट होग ली बार है इसके कोडिंग तो तो सिंबल सी बात है जो चेंज हमें पढ़ने है वो ही पढ़ने है नोलेज के जिता मरजी पढ़ो टेक्स को पर एक्जाम के लिए सरफ यह पढ़ने है बास्तों में आ रही है अच्छा अब एक सबसे बड़ा कोशन मैं आज यह क्लियर कर दूँ जो मुझे हर बीच में कई बाट आते है कि सर हमें मोड्यूल पढ़ने है नहीं पढ़ना जैसे मेरे को बोलते बोलते ही आगे ध्यान में अब अगर मैं आपके टेक्सेशन के मोड्यूल की बात करूँ देखो आपका जो ICSI है वो मेन जो है उसका लोका आप सब जानते हो कंपनी लोका सबसे बैस मोड्यूल जो है वो आपके CS का है बट टेक्सेशन का गलत मोड्यूल जो है वो CS का है कस्टम उन्होंने पूरा पुराना दे रखा है अब यह वैने कल पर सो जून 20 का मैं इसलिए लाया हूँ डाउनलोड करके यह आपके मोड्यूल है इंस्ट्यूट का यह अभी नया आया है ले टेस्टी जून 20 का अगर आपको चाहिए तो आप डाउनलोड भी कर सकते हो पता आपको वेबसाइट क्या इंस्ट्यूट की वेबसाइट ही नहीं पता होगी ना www.facebook.com www.icsi.edu www.youtube.com डाउनलोड के जून 20 का अब इसमें जो दिसमबर का मोड्यूल था कि वही सेम इंदोंने जून में डाल दिया इंकम टेक्स के अमेंडमेंट तो काफी डाली है कस्टम वही चेप दिया हो और कस्टम इतनी अमेंडमेंट नहीं आ चुकी है और बच्चा कहता है फिर सर अगर हमने पढ़ लिया उन्होंने पता क्या कमाल की बाद देखो आपके इंस्टुट ने पहले ही कह रख्या है कि इसमें जो गलतिया होंगी है उसके लिए हम लाइबल नहीं है यह पूरी लाइन के अंदर लिख्व हो जाने कि वह यह जो है इसके अंदर जितनी गलतिया हैं जितने एरर्स हैं सिंगल रिस्पोंसिबिल्टी हम नहीं लेते हैं क्यूंकि हम हम हर बार सिरफ भार कावर चैन्ज करते हैं अंदर हम चैन्न नहीं कर पाते हैं पिछले वर ग्रीन थेस्ट पर ब्लू होगा फिर एड हो जाएगा वो यही काम कर रहे हैं अगर आपको मोड्यूल क्रोस्ट चेक करना है तो आप सिए का रेफर कर सकते हो कि उनका टेक्स का मोडूल सबसे बढ़ी होता है आपका लो का और उनका टेक्स का क्यूं क्यूंकि यह अमेंड्मेंट्स आती हैं सर्वों सारी यहां पर अप्डेट नहीं कर बदे और आपको मैं दिखा दूँ देखो उन्हें खुदी लिखा हुए कि मोडूल हमने जो अप्डेट किया वो इकत्य सगस्तक है सप्टमबर अक्टूबर नॉम्मर दिसंबर चार महीने की जो अमेंड्मेंट्स हो भी सकेंदर नहीं है आपको अमेंडमेंट क्रोज चक करने हैं मैं दुवारा बोलूँगो यहां से मत करना बहुत सारे एरर्स हैं और कस्टम तो ओल्मोस पुरा ही गलत है तो सिंबल सी बात यह है कि आपको मोडूल रेफर करने हैं आप करो अपनी रिस्क पर करो क्योंकि मैं आपको यह गाइड करूँगा जो बुक्स मिलेंगी फुली अपडेटीड है जो कोश्टन मिलेंगे फुली अपडेटीड है स्लेबस क्रोज चक करना है यहां से कर सकते हैं कि हमारा स्लेबस पुरा हुआ या नहीं हुआ ठीक है न तो यह बात ध्यान देना मैंने लिए उठा लिया क्योंकि बच्क को बहुत बार रहता है कि सत्षक कर ना रहा है कितने कैसे करना वो कैसे कर रहा है तो मैं आज रहा हूं काफी बहुत दिखक्त आएगी क्रोश चक करने में कहीं नहीं प्रोब्लम सॉप pew 12 5 तक पढ़नी है, finance act कौन साइगा income tax ने, 18, 20 या 19, और notification, 6 महीने पहले दके, लोडी दो बाते भी तक हमने clear की हैं, बस आज की glass में भी तक तो, एक तो हमारे इसलिबस में tax कितने हैं, दो, director, direct में कौन साइगा, indirect में, GST और, amendments कौन कौन सी हैं, वो सारी बात हमने पढ़ लिए, तीसरी एक main बात यहां पर है, आपको books कौन कौन सी मिलेंगी सर, एक तो income tax की book मिलेंगी, यह मिलेंगी दो आपको, GST के आपको एक book मिलेगी, custom के आपको एक book मिलेगी, और एक question bank मिलेगा, इसमें आपके mcqs होंगे, ठीक है, custom की जिनको बात बुक नहीं मिलीए, पर तक custom क नई book मिल जाएंगी आपको, ठीक है, आपको यह सरी books मिलेंगी, टोटल मिलाकर आपको पांच books मिलेंगी, ठीक है, income tax के लग है, GST के लग, custom के लग, यह सरी आपकी detail book है, और यहां पर यह question bank case में सारे practical, जितने भी questions mcqs हैं, वो हैं, और कोशिश कर रहा हूँ कि मैं आपक बीच में ही आपको summary book भी देत हुएगा, कि ता कि पूरा syllabus में concise हो जाए आपका, ठीक है री, तो यह आपको सारी books मिलेंगी, अब एक छोटी सी बात में और discuss करूँगा, then फिर में आऊँगा, आपका जो main syllabus है, एक point number है 4, how can you get rank and good marks, कि अगर आपको CS में rank लेना है, या अच आपको CS में अच्छे marks लेने हैं, उसके लिए 3 बाते हर बच्चे के अंदर होनी चाहिए, एक बात में सोच के बोलना, जिस दिन आपने CS start की होगी, आपका dream क्या होगा, fail होने का, सोच के बोलना, या पास होने का, हर बच्चा चाहता है, पास हो जाओं पहले time में, हर बच् के अग्जाम दुबारा ना देना पड़े, बट हर बच्चे के अइसा नहीं होता है, सब जानते हैं, क्योंकि अवेस से बादना से result बारा fix है, कि यह 15% आने, 10 आने, 5 आने, 8 आने, बाकि 90, 85 बच्चा तो fail होगा, अब 85 में कोन आएगा, हर बच्चा सोचता है, मैं तो नही बट वह आएगा, नहीं आएगा, वो क्या किस शीर पर डिपेंड करते हैं, इन तीन बाद होता है, सब बच्चा बटा कही बर क्या बोलता है, किसमत की बात होगी, किसमत भी तब काम गरिया, मेनत की बात होगी, अगर किसमत में होता, फिर तो बैठ जाओ घर में, डिगरी बहुत कम है, दिसमबर के एकजाम होते हैं, 22 को, 22 दिसमबर, और विस वार होगी तो 26, प्रोटेस्ट की वर से, जून के एकजाम पहले वीक में है, और कोई प्रोटेस्ट नहीं होगा उस्टे, कोई मन में बगवान के मंदी जाना स्टार्ट कर दो, गया दा प्रोटेस्ट के, किसी भी टिचर के लगा लो, कहीं पर भी लगा लो, एपरल एंड तक जाते हैं, और में के फस्ट विक तक जाते हैं, जनुवरी, फरवरी, मार्च, एपरेल, सिरफ एक महीना है, मेगा, तीस दिन में, चार पेपर याट पेपर वो आपको पता हैं, आपने कितने देने ह और आप मेरे पर सागी क्या बोलोगे, बिकॉम के एक्जाम भी है, अब दिसम्बर में दे हैं, कैसे करें, या कैसे करें, क्लैशिंग होगी, क्लैशिंग के टाइमिंग, क्लैशिंग नहीं, एक सुबेक शाम को, ऐसा होता है सर, बहुत सारे बच्चे मेरे पस में तो 5-6 फिर बच्चे को पैनिक होता है, तो आपको आज ही पता है ना, बिकॉम के एक्जाम है, तो आज से तैरी करो ना, उसकी, नहीं नहीं सर, अभी दो मिने तो हम पूरा बाहर सर्वे देखेंगे, दोस्तों के घूम फिर के आएंगे, फिर जब दो मिने बचेंगे, फिर हम आज हो जाता है, तो जून की एक्जाम में तो क्लियर है कि जिस बच्चे ने एक्जाम सचे दिल से दिये हैं, वो एक्जाम क्लियर की है, क्यूं? आपका बिकॉम का प्रेशर, CS का प्रेशर दोनों प्रेशर एक साथ होती है, और सबसे बड़ी बात 20 दिन कप पढ़ने को मि होगी डेली बेस पर कैसे पढ़ना है ताकि महीं में प्रेशन आए क्योंकि में के इंदर बीकों भी पढ़ना होगा आपको सिसी पढ़ना होगा और जिनके दिसंबर में हैं वो रहादा खुश मतों क्योंकि उन्हें अगर रिवीजन नहीं करने 2-3 तो उनकी वी एक्जाम में पांच दिक्कत आती है अब सुना ध्यान से सबसे पहली बात इदर देखो ध्यान से सिरफ 5-10 मिन लोगा आपके इस चक्कर में क्योंकि यह बाते में दुवारा शायद कभी बताऊ या ना बताऊं क्योंकि हमारा फिर इस लिबस स्टार्ट हो जाता है सबसे पहली बात जो है हर बच्चे के अंदर सर कॉंसेप्ट क्लाइटी होने चाहिए अगर आप से एस में आ चुकी हो ना यह बात ध्यान रहा ना एक्जीकुटी में खास तो रुप है अगर आपके कॉंसेप्ट क्लियर नहीं है आपको लाइफ में बहुत बड़ी दिक्क इसका क्या मतलब होता है हर टीचर बोलेगा सर यह तो है नहीं मैं अकेला बोल रहा हूं कहीं पर भी जाओ गया पढ़ने के लिए हर जगह यह बात सुनने को मिलेगी कॉंसेप्ट या लोजिक्स तो एक कॉंसेप्ट और लोजिक का मतलब क्या है रट्टे नहीं मारने ब्रीफ आइडिया हो और कुछ डीप नोलेज चलो और के जिए एक बच्चा और कुछ कहाँ था लाइफ हे प्रैक्टिकली करना है यह समझ के पड़ो चलो इधर सुनना दिहां सेप्ट क्लेट का मतलब क्या है एक बात मैं सोच के बताना जैसे माल लो लेट सेगने एक्जामपल यह मेरे पास आज तो चलो बुक का हमारा काम नहीं है आज तो एक जान परचान हो रही है हमारा स्वेक्ट क्या है दो तीन दिन के बाद हम पढ़ना स्वेक्ट कर देंगे अच्छे से मैं आपको एक प्रकॉश्चन माल लो टेक्स का है इसले बस हमारा पहला चेप्टर है उसमें पढ़ रहे हैं मैंने बुक खोली हूं यहां पर बुक खोली उस बुक में से हम लाइने पढ़ रहे हैं मैं जो वह लाइने बोल रहा हूं उसको हिंदी में कंवर्ट कर रहा हूं और जो मैं आपको बोल रहा हूं वह आपको समझ में आ रहे हैं मैंने जो बोला वह आपको समझ में आया तो क्या यह बोला और जो आपका समझना है क्या यह कॉंसेप्ट लाइटी है यह कॉंसेप्ट ल वह लाइन लिखी क्यों गई है एक बात में सोच के बताना आज इंकम टेक्स एक्ट जो बना हुआ है बनाने वाला कौन है फाइनेंस मिनिस्ट्री है अब जिसने भी वह लोग बनाया होगा कैसे बना दिया होगा चल यार वाइफ वी घर बे नहीं है संडे लोई बना देती है आ ऐसे बनते हुँग में क्यों जो आमैंड्मेंट्स आ रही है कैसी आ रही है इन्वीज होगा हर् लाइन का रिजुन हो गा ना Chi reason क्या होगा I am practical life ह닌 हर आदमी चोरी करना चाहता Texas की इस बच्चे ने चोरी की text की कैसे की इसको low में कमी हो पता लग गई उस कमी के इसे फाईदा उठा लिया उस फाईदा उठाने के प्छोरी कर ली वो चोरी पता लगी ग Kenneth को गुर्मन क्या करेगी, उस चोरी को बंद करेगी, यह amendments आती है, इसको हम बोलते हैं, loopholes को रोकना, lacuna, एक कमी उसको रोकना, उस कमी को समझना, फिर लोग पढ़ना, लोग पढ़ने का मज़े ही लगाएगा, लाइनों को हिंदी में convert करना, और वो लाइनों के बीज़े background के हैं, फिर समझना, फिर पढ़ना, एक बहुत बड़ा matter है, आपको शायद बताओ, आपने नाम सुरोगा, Vodafone, Vodafone, Vodafone क्या है, अपना कुरक्रे में आती है, आपको बताओ, आपको बताओ, Vodafone, अच्छा, आजकल वैसे Vodafone कम हो गया, में ली क्या चल रहा है, एटल, जियो, जिनके बास एटल है, वो एटल बोल रहे है, वैसे एटल और जियो दोनों ही चल रहे है, चलो, एटल वाल कोई बुरा ना लगे, कोई बात ने, है, हाँ नेट्वरक तो एटल के सही है, बिल्कुल, जियो वाले ते ऐसे ही है, चलो, कोई बचा करें नहीं, इधर सुना ध्यान से, अब एटल ये जियो जो भी है, आपने नाम सुरगा, Vodafone, आर Vodafone कम हो गया, आजकल थोड़ा सा न, आपको बता, Vodafone, वोडafone को 13,000 क्रोड र सुPREM CORT ने, सुPREM CORT ने पैसे खा ली है, जेजमेंट रिधी Vodafone की favor में, और Vodafone को बोल ते आपको सही है, अब जब Vodafone सही बोला, अब Vodafone को सही बोला, वौशा सही बोला, वोडा वोड़ा से सही बोला, फाइनेंसी टी ऑया, मतलग किया है, जेजमेंट थी, अगले बजट में सुप्रीम कोट की जज्जमेंट को नलीफाई कर दिया बेकार करार दे दिया और टोटल मिलाकर 120 अमेंडमेंट की गई इंकम टेक्स लो के अंदर उस जज्जमेंट वो खतम करने के लिए तो मैं सिर्फ समझाना यह चाहता हूँ चाहे वो लो हो चाहे वो टेक्स हो चाहे वो कुछ भी हो सर जो भी आप लो पढ़ते हो हर लाइन का एक मतलब होता है यह लाइने कभी ऐसे लिखी नहीं होती अब ल आडिकल के जनरेशन की मतलब आप कि ज़वनने के हों मैं भी आपको कि जवनने कायी हूं बस आपसे मेरी दो-तीन थीन निय eight B husbands biss हां दो-तीन मेंकः का वगारfrontुन अब सोचके बोलों ना आप जो रेटेंशन है ना सबसे बड़ीकट का है एक बात में सोच के बोलना 10-20 साल नालायक क्या है यह आपको बड़ा लग रहा हूं क्या बड़ा लग रहा हूं तो मैं एक कटवा क्या रहूंगा फिर फिर बच्चा लगूँगा इधर दे खुद नालायक ध्यान से तीन चार महीने का फरक है मेरा और आपके बीशें बस यह आपको लग रहा हूं मैं बड़ा है क्या किया रहा है सफेद वाल आ गए सफेद वाल बच्मन में भी कई बच्चों कह रहाते हैं उसमें थोड़ा यह बिकार की बाते मत करो सफेद वाल आगे नालायक एज़ा देखो अब आपको मैं मैसीज दिखा दूँगा अगर अभी अपने मोई के एक्जाम से पहले हर बच्चे का नोलीग एक मैसी रहता है ऐसा लग रहा है कुछ याद ही नहीं है सर सब कोई भूल गई है सर याद ही नहीं आ रहा एक्जाम में कहा लेकिन सर ब्लैंग को रहा है अब रिटेंशन क्यों नहीं हो पारी सब सब बड़ी प्रोब्लम कहा है समझना बहुत जरूरी है अच्छा एक बात सोच के बताओ आप में से सबने शायद एक मूवी देखियोगी DDLJ देखी है किस किसने पैसे मूवी देखी है कोई दिक्कत वाली बात ने मैंने भी 2-3 बर देखी है किस किसने देखी है कोई बचो नहीं देखी अच्छा DDLJ के अंदर पैसे कोई जिन्नों ने देखी है उसके कोई बताएगा हीरो कुन था सल्मान कान शारू खान और हिरोईन काजोल अरे शारू खान का उस मूवी के अंदर नाम क्या था आज और काजोल जा सिम्रन जा जी ले अपनी जिन्दगे अज़ एक बात मैं सोच के बताना एक मूवी इतने साल पहले आई उसके एक करेक्टर का नम आपको याद है इवन डाइलोग उसके भी आद होंगे आपको अगर मैं डाइलोग बलूँगा ना आप क्या बोलो के यह उसने ऐसे बोला ही नी था उसने ऐसे बोला था अब सोच के बोला आप क्या डेली सुबह उठके याद करते हो राज सिम्र ना सिम्र फिर भी याद क्यों है क्योंकि जब भी आप मूवी देखते हो ना आप टीन घंटे उसके नदर रम जाते हो आप इसको दिल से देखते हो उसने माहिन में कोई प्रेशर होता ही नहीं आप यह नहीं सोचते कि वहां पर सारूख आने आप काजोल नहीं दिखते हो आपको वहां पर आपको आपको इमेजन करते हो और वह भी आज़िए आपको माहिने फीड होजाती है और वह बाद जब पढ़ने के आए गाप दिल से ने दिमाग से पढ़ते हो क्यूं पढ़ना पढ़ता है यार, paper clear करने है, मैं always class में बात कहता हूं अब सबसे बड़ी problem पता है क्या? मैं always यह बात कहता हूं, चाहे आदा गंटा पड़ो, चाहे एक गंटा पड़ो, बट जब पड़ो तो सिरफ पड़ो, क्लास में बैटा हर बच्चा ना एक जैसा नहीं होता हर बच्चा एक जैसा नहीं होता हर बच्चा एक जैसा नहीं है सर मैं एक चीज़ समझाओंगा कि बच्चों को एक बार मैं समझ में आ जाएगी मैं बोलूंगा चार बार उसको लगेगा सर बोर कर रहे हैं बट क्या पता एक चीस समझा दी, दूसरी बार समझाओंगा ना, बहुत सारे बच्चा इस देखेंगे, उनको वह समय में आ गई न, जो ऐसे देख रहे हैं, इसमें उनका काम डबल हो गया, उन्हें घर ना के पढ़ना पड़ेगा, और अगर वही दुबारा बास सुन रहते हैं, उनका घर सबस्क्राइब, तो अधर बच्चा बढ़ जाएगा, तो बच्चा क्या करेगा, डौस ने पूछता घ्लास के बीच में, क्यों डर लगता है सर, आसपस वाला क्या सोचेगा, मनन में एक डौट आया, वह अटक गया, मनमें वही चल रहा है, चल रहा है, मैं पढ़ाता जा और पूछा साथ वाला हस्पड़ा फिर सर क्या करेंगे यही सोच के अगर क्लास में हो तो फाइदा जी रोगा है फिर तो घर बैठ के पढ़ लेते हैं साथ वाला पास निकराएगा डिब्ली साथ वाले को नहीं मिली इस साथ वाल की सोच आपके बारे में िसंति दिर आपकी सोच आप के वाहां कि लिए तो अगर पढ़ना आपको है ना अगर फंस अटेंब्ट में निकालना है तो कुछ आपको बातें सब्सक्राइब करने पड़ेंगी क्लास में नीपूछ पारे क्लास के बात पकड़ लूँ हाव ही कहा जा रही दरा दाउट के लिगर के जा सिंबल दी बाता ने पैसे दी ने सर आपनी यह थोड़ा कि आप आए क्लास में मूठा कर चले के बसता लेकर रहे फिर उठाके चले के लिए फिर आप क्या रहे हो याद निया रास पर कुछ याद कैसे आएगा क्लास हमने कोई डाउट नी पूचा कोई कोशन सोल नी किया आठ बस तक पांट बस तक पढ़ रहे हो घर आगे फिर सो गए फिर वाई वेस्ता उठाए फिर आगए तो सिंबल जी बात अगर आप ऐसी दिगी जी रहे हो तो आफ फर्स एटम छोड़ दो आपको थोड़ा सा चेंज करना पड़ेगा सिंबल जी बात है अगर आपको फर्स एटम निकाल रिटेंशन की सबसे में बात क्या है चाहे आदा घंटा पड़ो चाहे 15 मिन पड़ो सिरफ पढ़ रहे हो तो पढ़ रहे हो मैं यह नहीं कहता है वटसेप बंद कर दो फेस्बूक मैं भी चलाता हूं पड़े टाइम है मुझे पता कि रात को अगर मैं बारा एक बड़ सोंगा तो उससे आदा घंटा पहले देख लूँगा पूरा पूरा दिन देखना क्योंकि अगर एक बड़ आपने फेस्बूक खोल लिया इंस्टाग्राम खोली कुछ भी कुछ भी कुछ भी कुछ भी चलाओ आप लाइक डिसलाइक नहीं करते कुछ भी बच्छ होते रहे हैं देख देखके फाइदा क्या उसका सिंपल दिवादा फाइदा क्या सर उसका अगर आपने चलानी है फेस्बूक कुछ भी चलाओ आप टाइम बाल दो कि भाईया मुझे क्लास के बीच मतलब बिल्कुल भी नहीं कई बच्छे क्लास के बीच आपने ड्रोइंग स्किल इंप्रूव करते है जो पीछे बैठे होते हैं आज तो बच्चे का में में ने जर जा रही है देदरे बच्चे क्या होगा एक मेने को बच्चा बढ़ जाएगा पूरा अगर आप दो घंडे पढ़ने के लिया हो आपने बीच में वर्ट्सअप कर दिया या ड्रोइंग स्किल इंप्रूव की म ब्रेकफास्ट बना रहे हैं नुक्सान उनका भी है तो ये बाते छोटी-छोटी है आपको समझना पड़ेगा कि हम क्यूं पास नहीं हो पाते चीके ना तो रिटेंशन के लिए बस इतना ध्यान दो मैं आपको पहले भी क्लास के स्टार्टन से पहले ही आप अगर डेली क्लास में आ रहे हो उजे आप से कुछ नी चाहिए घर आगे 10-15 मिंट पी देतो होगे चल जाएगा मिट लिए बड़ सब्जेक्ट आपके आठ है चार है और ये निवल है खास तो और बच्चे सुनने सर क्योंकि सिंबल से बात है तीन पर लो के हैं लो में 90 नंबर तो आते नहीं असी तो आते नहीं एक पर एमसी की उसे है वो ही आपको करेगा काम अगर इसमें आपके 90 आ गए ग्रूप निकल जाएगा जल्दी यह नहीं कहरा आप लो मत पड़ो लो सबसे में आपका है बड़ आपको यह भी देखना पड़ेगा कि भाया मेरे को जब ग्रूप पास होना है तो कौन सा पर मेरे कितने मांग दिलवा सकता है क्योंकि अगर चार टायर है ना गाड़ी के अगर बराबर चलेंगे तभी पास हो गया एक पैंचर हो गया तो गाड़ी खतम है तो सिंबल सी बात ही आपको अपना माइंड यूज करके कि भाया मुझे कितना कैसे पढ़ना है जैसे मालो मैं था मैंने C.A. के दोनों अभी से लिए यह ले रहे हैं यह दिसम्बर में एक्जाम है अभी से लिए हर पेपर को आपने एहले दिन से आज से आई लव यू बोल कर चलना है आप जितनी हमार बोलोगा ना जनर फूर मेरे को मुश्किल लगते है या मुश्किल हो सुन रहा है जब रिजल्ट आएगा तो बोल देगा तो भूलना दिक्कत यह यह है अब दुवारा पड़ा अगर वही पहले दिन से भी आतीए फिर भी पढ़ना है ना तो भाई पहले दिन से पढ़़ो राव तिकत क्या है कि समय में नहीं याद तो हो जाएगा याद करना स्टाट करती बाद में तब याद नियुक्त अब तो माइन के उपर गेम है सारी कि आप कहसे निकालते हैं तो इसकी तो भाईया 100% जिम्मेदारी मेरी है इसकी मैं 50% ले लेता हूं 50 आपकी है जो मैं पढ़ाऊंगा क्योंकि आज जैसे कई नहीं बच्चे हैं दुबारा आएं नाएं मुझे नहीं पता बट मैं यह बोलूँगा कहीं से आप कैसे पढ़ रहे हो ओल्वेस यह बात ध्यान देना कि जिस टाइम पढ़ रहे हो उस टाइम पढ़ा करो क्योंकि अगर आपने life में रूज बान दे आप life में कभी मार निखा होगे इतनी मेरी granty यह क्योंकि सर हर चीज की success के कुछ तरीके होते हैं जीतने वाले कुछ अलग काम नहीं करते हैं हर काम को लगढ़ां से करते हो आप में से rank holder निकल जाएंगे आप में से बच्चे फेल हो जाएंगे कुछ आप में से बच्चे माक्स लेंगे क्यों सबको पढ़ाया तो मैंने सेम था कुछ बच्चे ने पहले दिनी समझ लिया था कभी अगले आने वाले चार महिने मेरे जिन्दगी के 40 साल बनाएंगे और कुछ बच्चे ने वो बात लाइन समझी नहीं थी क्योंकि यह जो आपके है ने चार मेने जब भी आपके एक्जाम है यह समझ ले ने पूरी जिन्दगी के बनाने वाले हैं आपके हमें बाद कई समझते नहीं है क्योंकि यह पूरी जिन्दगी आपको पैसे देंगे अब वो आपके उबर आप कैसे उसको यूज करते हो और एक लास प्रेजेंटेशन के लिए मेरे टेक्स में किसी काम की नहीं है गोले भरने है उसमें तो प्रेजेंटेशन कुछ होगी नहीं अच्छा गोला भरने है गया सा गोला भरने है में लो के अंदर अगर आपको कुछन लिखने नहीं आते आंसर लिखने नहीं आते तो आपको दिक्कत आएगी आप पढ़ते जा रहे हो लिखके नहीं देख रहे हैं केस लो कैसे आते हैं क्या आते हैं नहीं पता एक्जाम में दिखता है अभी नहीं जब एक्जाम लिखने बैट आपके हाथ रुख जाते है पेपर 80 नंबर का होता है पेपर 70 का होता है अब पेपर 70 करके अब एक्सपेक्ट करें 50 कहां से आएंगे लोगा वेपर है सो वालों के साथ आते हैं, सो वालों के हैं 50 आते हैं, साथ वालों के 40 जils कैसे आ जाएंगे? क्यों घर से प्रेक्टिस ही निकी? English नमारी वैसे बहुत अच्छी होती है, CS CS वालों के English बहुत अच्छी होती है, बहुत fluent English बोल दें, सो सोचके. अब अगर इंग्लिश इतनी अच्छी है हम लिखनी पारे हमारा यह सर वीक्नेस है और इसमें कोई बुरा मानने की बात नहीं है इसको असेप्ट करने की बात है कि हमारे जब एक्जाम होंगे तो उसके हम क्या लिखेंगे क्या हमसे लिखा रहेगा आपके कोश्चन के आएंगे पांच नंबर में कितने पेज भरने है सर पांच नंबर में कितने पेज भर कमाल का कोश्चन मैंने बोल दिया चार बचा चार वी भर देगा पांच नंबर में कितने पेज भरने है कोश्चन ही कैसा आ गया पांस नंबर में लिखना कैसे है, ये कोशन आना चाहिए, सर अंसर ये अगर आधे पेर कोगे तो आदा लिखोगे ना, नहीं ने सर वो आप हमारा पर छोड़ दो, हम पूरा कंसाइस करके दस पतरा भेट बढ़ सकते हैं पांस नंबर में, तो आप सोचना पड़ेगा आप ए 98% वाले बच्चे भी 95% वाले बच्चे फेल हो जाते हैं, और 50% बाले बच्चे पहले टाम में निखाल देता है, क्यों, रिजन बिंग 98 वाले के अंदर लगा हवा होती है, कि मैं 95 मैं मुले सब कुछ आता है, मुझे क्या दिक्कत है? और 50% के अंदर कुछ करने का जुनू अगर आपको एक्षी में रहना है तो तो रहो न फिर गूंटिनूस रहो आपको माइंड में रिटेंशन है और प्रेजेंटेशन अगर अच्छी है तो यह मेरी ग्रिंटी है जिस दिन आपका रेजल्ट आएगा उस दिन वहाँ पर पास्वर्ड लिखाओ अगर यह बाते आपके अंदर है तो बस यह बाते हमेशा द्यान अखना जब भी आप किसी भी स्वेक्ट को पढ़ते हो तो भी तक यह चार बाते में आपको बताई है अब एक छोटी से बाद डिसकस करूंगा देन फिर आज की क्लास हम आउवर करेंगे लो जी इदर सुना द्यान से हैं बस यह लग द लो यह बात द्यान अगर शाब पंड़े लेने हैं और कलास में बड़े बड़े गुरूप मत बनाना विमने आता एक बच्चा है और जाते पांदस बच्चे हैं, मुझे बैच खतम होने के बाद, अगर वो अच्छा ग्रूप है तो चलेगा, दिमाग ख्राब करने वाला ग्रूप है तो छोड़ दोस्कों, क्योंकि सब पैसे आपके हैं, करियर आपने अपना बनाना है, कोई दूसरा आपका करियर नहीं बनाएगा, दूसरा आपके एक्जाम नहीं देगा, दोस्काम आते हैं बट एग्जाम देने में काम नहीं आते हैं। तो सिंबल भी बात है, आपके उपर बहुत सच्छे डिपेंड करती हैं। तो सारा कुछ हो गा, हर एक चीज़ होगी, बढट जो दो गंटे हम क्लास में बैटे तो म से पार इन रहा पार की बात बाहर में क्लास की बाते क्लस e-book एक चोपी सी बात बताओंगे उसके बाद फिर मं करते हैं कि इधार देखो ढहां से अब एक बात मुझे आपको बतानी से जैग जा पोचके बोलना है, income tax, goods and service tax और custom duty, custom tax नहीं बोलते हैं, custom duty बोलते हैं, आपने कर कभी सुना है, हम बोलते हैं, income tax, goods and service tax, but custom tax नहीं, custom duty, सबसे पहला word यह आता है, कि यह tax का मतलब क्या है, income tax का मतलब क्या है, वो समर्ण में आता है, income पर लगने वाला tax, GST का मतलब क्या है, goods and service पर लगने वाला tax, custom का मतलब क्या है, import और export पर लगने वाला tax, duty, but मेरा question क्या है, what is the meaning of tax, tax, मैंने यह नहीं पुछा, income tax क्या है, मैंने पुछा, tax क्या है, मैं आप से पुछा चाता हूँ, एक बात मने वो सोच के बोलना, tax, क्या tax, एक optional payment है या compulsory है, यह तो मैं पता ही है, अच्छा, क्या हर compulsory payment एक tax है, सोच के बोलना, yes या no, no, compulsory payment एक tax तो है, बट हर compulsory payment एक tax नहीं है, अब बच्चा यह बात कहता है, सर, मैंने कहा, सर, फिर कौन सी compulsory payment एक tax है, लो यह बात कहता है, कि compulsory payment वोही tax बनेगी, जो आपने गोवर्मेंट को payment करनी है, किसी act के according, किसी लो के according, for example, income tax, पे करने क्यों, income tax act में लिखा है, GST पे करने क्यों, GST act में लिखा है, आपको शायद पता हो, बोम्मे में, हफता वसूली की जाती है, पता आपको, हफता वसूली जो की जाती है न, वो देना जरूरी है, mandatory है, बट वो किसी act में ने लिखा, लक्षमी नगर में कोई रहता है, एक दो बच्चे हैं कोई बच्चे हैं, आप कहीं पर भी रहते हो, चाहिए लक्षमी नगर के भाहर के हो, आपने शायद मुझे नहीं पता, आप इमेजन कर पाओगे, नी कर पाओगे, हर जगें एक मार्कीट लगती है, मंगल बजार, बुद बजार, वीर बजार, शुक्कर बजार, यसे लक्षमी नगर मंगल बजार लगता है, आपको अगर इमेजनेशन में कुछ आ रहा हो, जिस दिन के मार्कीट होगी न, दु दुकांदार उस एरिया के पुलिस ओफिसर को पेमेंट करते होगे, तभी वो दुकार लगती होगी, देना जरूरी है, बट वो एक टेक्स नहीं है, किसी एक्ट में लिखा, इड मेंस कंपलसरी पेमेंट एक टेक्स तो है, बट हर कंपलसरी पेमेंट एक टेक्स नहीं होती तो देखो मैंने यहाँ पर क्या लिखा है टेक्स का मीनिंग देखो मैंने यहाँ पर क्या समझा है सर टेक्स का मीनिंग है एक टेक्स फुरम दा लेटीन वर्ट टेक्स हो एक लेटीन वर्ट टेक्स हो है उससे टेक्स का मीनिंग बना है इस एक कमपलसरी charge under a net और अगर मैं यह वड़ यहां से हटा दूँगा न फिर तो हर compulsory payment टेक्स बन जाएगी तुमने सोच के बोल देना अगर exam में कोशन आ गया कि टेक्स एक compulsory payment है बट क्या हर compulsory payment एक टेक्स है यास या नो तो कौन सी compulsory payment जो किसी act के बेस पर है उसके बाद देखो जी the money that you have to pay to the government so that it can provide public service आज जितने infrastructure है road है highways है यह सब कैसे बन रहे हैं टेक्स के पैसे बनते हैं अच्छा मैंने क्या बताया था आपको टेक्स तीन तरह का होते हैं तो कौन कौन सा income tax और एक नहीं नहीं वैसे main category है income tax GST और goods कोई बताया का GST की full form क्या है goods and service tax अरे GST का full form है goods and services tax यह goods and service tax वैसे पूछ लिए वैसे पता होगा आपको बैसे मेरे दिल में question आगा है एक बिल्कुल बेसिक सा कई बार होते हैं न कि हम समझ नहीं बाते हैं हम बोलती रहते हैं तो मैं वैसे पूछ लिया GST की full form goods and services tax यह goods and service tax अरे जो यह कह रहे हैं GST की full form है goods and services tax कोई बात ने गलती क्लास में होगी आज तो पहली क्लास है एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, और जो कहने goods and service tax अच्छे से एक बार दुबारा से कि बच्चे राम से बैठे हैं आज में अगजग राता दर्शन पाएंगे आएगी शेरो वाली माता दर्शन पाएंगे हनी जो यह कहने दुबारा से कि GST का मतलब है goods and services tax services tax एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस पच्चे कहरे हैं goods and services tax और जो कहरे हैं goods and services tax almost पूरी क्लास कहरी है goods and services tax हंची service tax अच्छे एक बात मैं सोच के बोलना कमाल की बात होगी वैसे मैंने पूछना नहीं था ये कोश्चन जिन्होंने आंसर दिया कि GST का मतलब है goods and services tax और जो ये कहने goods and services tax क्या दोनों के अदर एक फरक है क्या फरक है S का S के फरक होने से क्या कुछ चेंज हो रहा है बहुत कुछ चेंज हो रहा है जिन्होंने ये बोला goods and service tax मैं उने से कोश्चन पूछना चाहता हूँ service का मतलब क्या होता है एक या कई service सिरफ एक service word है एक या कई क्या GST में एक service taxable है या कई service that is services tax सरे बच्चों को पता ही नहीं है बच्चों को बड़ों को नहीं पता जियस्ट आ गया जियस्ट आ गया जियस्ट आ गया जियस्ट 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 की फूल फूल फूम जो है that is goods and services tax पहली बात तो यह समझो अब आज के बाद अगर कोई भार आगर बोल दे दोस्ती बोल दे क्या पढ़के आया तो क्या बोलोगे very good नलायक आप ये बोलोगे income tax GST and customer ये हमारे syllabus में good service टेक्स पढ़कर आया एक दिन में खत्म औरे यहां मत पढ़ एक दिन में GST खत्म करा दिया ऐसे एक बाहत आगे बोलोगे मेरे बारे में GST की full form पढ़कर आये हो नलायक income tax किस पर लगता है income पर GST किस पर लगता है goods and service full form क्या है goods and services tax ये सीखा है अच्छ आप सुनना द्यान से अब देखो मैं आप बहुत सारी गलतियां करोगे भी GST की full form आपने मुझे पता है क्या बताई है मलब जो मैंने आपको बताई है goods and services tax ये GST की full form है आज के बाद ध्यान आप गलती नहीं होना चीए और अगर कोई गलती करे तो बताई है पापा से जाके पूछे ने पापा इदर हूँ पापा GST की full form क्या है पापा क्या बोलेंगे goods and service tax तो आपने क्या बोलने है ना goods and services अरे बेटा फड़ किया है हाँ मेरे लार मेरे का हाली अरे एक पास सोच के बोलना अब GST के अमला goods and services ये हमें पता लग गया मेरा पूरी क्लास से कोश्चन है नाम से क्या अब लग रहे कि ये टेक्स किस पर लगेगा अब जहां से goods and service पर लगेगा या goods or service पर लगेगा यही तो game खिलने का मज़ा है अज़ा पहले बताओ दोनों में फरक है चलो पूछ लेते है जो ये कह रहे हैं कि ये text goods and service पर लगेगा goods and service चलो और जो कहने है goods or service चलो कई बच्चे हैं बच्चे ये बात कह रहा है मैंने का हाँ सर आपको नहीं पता हमारे पेपर गोले भरने वाले है आप हमें चार option दो ओके चलो मैं option देता हूँ ठीक है कि GST किस पर लगता है बढ़ा कुछ नहीं है सिरफ एक interpretation ले रहे हैं कि लाइन का मतलब क्या है option A GST लगता है goods and services अभी तो मैंने समझाए क्लास में बातें नहीं करनी बच्चे रहा समझाते रहा हमारा क्या है goods or services option C goods or services or both option D none of the above logic पहला question आज हम solve कर डालेंगे एक number का आज हम एक number लेके जाएंगे जी घर A, B, C GST किस पर लगता है A, B, C source समझ कहान सा थी न और जो आंसर बताएगा वो लोजिक यह भी बताएगा इन में फरक क्या है यह भी ध्यान लखना ना हनी जो यह कह रहे है GST लगता है A goods and service अच्छे से कोई बात नहीं गलती क्लास में और answers अपने देना है एक, दो पांच, छे, साथ, आठ, नो दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा पंदरा, सोला, सत्रा बच्चे हैं अठारा और जो कहरे हैं goods or services goods or services चलो और जो कहरे हैं C goods or service or both कई बच्चे हाँ परविया और जो कहरें D नहीं कई हो सकते हैं कि जो income पर भी लगाना चाते हूं ऐसा कोई नहीं है ना चलो जी, it means option C तो मैं काट दूँ अब लड़ाई main है, B भी काट दूँ A और C के बीच में 50-50 life line ले ली थी आपने अब ये दो answer कट चुके हैं दो रह चुके हैं, इन में से एक सही answer है अब competition करने होने जा रहा है जी, जो ये कह रहे हैं A A वाले A चलो, और जो कहने हैं C चलो, अब पहले इन दोनों के अंदर फरक बताओ A आपने बोला आपने, A बताओ जी, A और C में क्या फरक है A में दोनों में लगएगा अब दोनों सेम नहीं है याद है बच्पन में हम पढ़ते हैं 6 अंतर ढूलो बड़ी मुश्किते मिलते थे याद आ रहा कुछ, ये वो ही है M से क्यों से ऐसी ही तो होते है सारे सेम लगते है और बहुत फरक होता है हाँ जी, इन दोनों में क्या फरक है दुबारा से फिर से एक तो जो बच्चे बोल रहे हैं मैंने चाहता पहले कास में गुस्ता करूँ अगर मुझे गुस्ता आगे मैं आज अगुद के जान दे दूँ आप चाहते हैं मैं गुस्ता करूँ मैं जान दे दूँ आज मैं ना लाइक, इदर देखो दिहान से हाँ जी, प्लीज, सुन देखो दिहान से इसका मतलब क्या है सर्विस्स सर्विस्स का मतलब चलो, और इसमें क्या आ रहा है और दोनों गी हो सकते है और उसमें दोनों होंगे चलो आप एक एक उक्षिन स्लेक्ट करते हो और इस ये वाले जो हैं, सी वाले कुछ सी वाले भी थे, उनसे भी थोड़ा पूछ लेते हैं आज़े सी क्यूं एक बात मिने सोच के बताना ध्यान सुनना आपने क्या किया GST की फुल फॉम बुली, गूट्स और शर्विस टेक्स अब पच्चा पते क्या बोलता है कि GST का मतलब है गूट्स और शर्विस टेक्स इधर देखो जहां से मेरा पूरी कलास से कोशन है प्लीज मिश्टर वी जी हैं मैं आपके सामने हूँ मेरा तीन बिजनस है मेरा तीन बिजनस है सबसे पहला बिजनस है चलो तीस सेल चाए की दुकान है मेरी? चाए बेखता है सैकिंड बिजनस माल लो मेरा है consultancy का ठीक है नी ये मेरा बिजनस ए consultancy का, मतलब मैं consult भी करता हूँ कोई client आता हूँ, उसको मैं consult करता हूँ कि कैसे text बचाना है तीसरा बिजनस मेरा teaching का है ये तीन बिजनस है चाए बेचना चाए बेचना goods की sale करना है ये service है चाए बेचना, चाए क्या है चाए service है चाए क्या है कि बचे सोच रहे है चाए क्या होती है चाए क्या होती है नालायक, अरे वैसे कभी चाए देखी आपने वो पीले पीले कलर की के दो देख नालायक पीले कलर की चाए नहीं होती है भी पिंक ये कुछ देखी दो है ना अब सोच के बोला चाही का ये काम है गुडज का ये काम गुडज का के अससे देना ये सर्वीस है टीचिंग भूंगे त्लिटट इन सर्वीच सर्वीज कैसे साथ में बुक्स नहीं है हाँ पांच बुक्स भी तो है सरे एक बात मैंने सोच के बताना अगर आप मुझे कहते हो सिरफ पढ़ाओ और जाओ तो सिरफ मेरी सर्वीज है बड़ जहां मैंने साथ में बुक्स भी दी तो service and goods दोनों है जो मैंने 10,000 पर आप से लिए है वो सिरफ service के नहीं लिए service and goods दोनों के लिए इनमीज ये वाला काम जो है ये वाला काम मेरा इसमे goods भी है plus service भी है पूरी class से question है अगर आप बच्चा कहता है कि GST है goods and service तो GST सरफ इस पर है और किसी पर नहीं है क्योंकि सर गूट्स एंड बीच में आ गया ना तो goods and service का मतलब क्या हुआ ये हुआ ये दोनों कम माईन हो गए और अगर आपने बोला GST goods और service और both तो GST goods इस पर भी है और service इस पर भी है और both इस पर भी है मैं आप से पूछता हूँ GST क्या सिरफ teaching पर है या इन सब पर है तो C option is correct option सरे बाते छोटी-छोटी है हम पुरा GST ख़तम कर लेते हैं हमें ये नहीं पता होता तो symbols इस बात पहले हमें ये समझ में है कि जो हम यहारे इस लिबस में text है जी एसटी उसकी full form पहले पर clear हो और दूसरा वो किस पर लगते हैं तो यह GST goods पर भी है service पर भी है और दोनों पर है आप मुझे एक बाद सोच के बोलना सब आप में से Amazon, Flipkart, Mintra सब जगह आपने कही नहीं कही शोपिंग की इवन कई बार आपने देखा होगा दिपावली के टाइम जब घर में जब शादी होती है अगर किसी की घर में कभी शादी होई अभी relative की किसी होई है मेरी भी हो गई है अब आपने देखा होगा शादी में क्या होता है टोकरा जाता है एक जब लड़की वाले या लड़के वाले जब भी आते जाते हैं तो ये पूरा एक साल काम चलता रहता है क्यों ये बहुत बड़ी दिख्कत है तर अब शादी के टोकर आजाता है अब शादी के टोकर में कभी देखा हो फुरूट्स भी होते हैं कई बार चिप्स, फुरूटी, कोल्डरिंग वो पूरा मिक्स करके एक बोक्स में आते हैं नहीं आरी बास समझ आप कई इमेजनेशन में आ रहे हैं दोस्तों को कई बार हम गिफ्स देती हैं एक चोटी बास्केट गिफ्स दे दी उसमें फुरूट्स भी है, चिप्स भी है, चोकलेट्स भी है, कई सहर चीज़ें क्या सब पर जी हस्टेगर एटेक होता होगा, या लग-लग है बड़ उसने हमसे लिए टोटल दोजार रपे ने आरी बास समझ बास समझ में आरी है न आप बच्चा मेरे दुकान पर आया मेरी मालो लेट से वही चाए की दुकान है इस बच्चे ने बोला एक चाए एक मठी और एक फैन पर एक वो बिस्किट दी दो टोटल बदाओ कितने रपे मैंने का पंद्रार पे अब या चाए, बिस्किट, मठी, फैन सब पर रेट सेम तो नहीं होगा अगर सब पर रेट लग-लग है तो पंद्रार पे की जो मैंने चाए दी उस पर मैं रेट कौन सा लगा हूँ ये सारी बाते मैं क्या कह रहा हूँ आपको जीएस्ट के इंद्रा में देखनी है तो पहली बातों ये मैं समझा है कि जीएस्ट गूट्स और सर्वीस दोनों पर है फटापट से बोल दो जीएस्ट किस पर है गूट्स और सर्वीस और बोड ठीक है अब देखो दो टेक्स मैंने कंप्लिट कर दिये एक लास्ट है फिर हम ओवर कर रहे हैं क्लास इंकम नेक्स किस पर लगता है अवाज नहीं है यार इंकम पर जीएस्ट फिर गूट्स और सर्वीस बोल रहे हूं गूट्स और सर्वीस और दोवारा बोलो एक बार और बोलो एक बार और बोलो एक बार और बोलो और GST की फुल फॉम के है गुट्स एन सर्विस टेक्स या सर्विस टेक्स सर्विस इस मीन्स एक या कई सर्विस और GST एक पर हैं कही हो पर है यह बत क्लिए हो गई और एक लास्ट बस मुझे आपको बताना है that is custom इतना बोल तो custom मैंने क्या बोला किस पर है इंपोर्ट और एक्सपोर्ट अच्छा आप मुझे एक बात बताओ इधर देखो ये पांच मिन्ट और ले सकता हूँ है आज क्लास थोड़ी लेट भी स्टार्ट हुई थी न ये इंडिया की इंडिया की बेसलाइन है ये आपका है श्रिलंका अच्छा यहां पे न यह तारा पानी है आपको बताओ थोड़ा सा यह सारा पानी है और यहां पे यह सारे अपने बैससल से आपका है ठीक है यह इंडिया की बेसलाइन है, यह सारा पानी है और यहां पर मालोई सारी की सारी बाहर वाली कंट्री है सो समझ के बोलना बाहर एक मालोई Mr. X है और यहां Mr. Y है X जो है ना X, यह advocate है यह X advocate है Y को दिक्कत आई और उस दिक्कत का solution पूरे इंडिया में किसी के पास नहीं है किसी ने बोला तुम X के पास जा बहुत बढ़ी advocate है, सही तरह से गयते को गाइड करेगा X को मैंने phone किया X ने मुने consult किया यह service मैंने, sorry, यह goods लिया है यह service ली इंडिया से या इंडिया से बाहर से बहुत मैंने service import की नियारी बास समझे service import की, तो एक तरह से यह import है service का पहला case तो यह दूसरा case एक Mr. P है इसकी medicine की shop है, बहार Mr. Q है मालो, इसको कोई दिक्कत है problem है, उसकी दभाई इंडिया में नि मिलती, इंडिया के बहार से मिलती है उसने इंडिया के बहार से medicine मंगाई यह goods है यह service है goods, और goods की import है इंडिया यह import की है goods की मेरा पूरी classic question है import एक case में service है, एक case में goods है custom जो है custom import, export पर है यह तो confirm है import, export goods और service दोनों का यह सिरफ goods का सर, custom दोनों पर है तो confirm है बड़ custom, import, export दोनों का यह सिरफ goods का अब ध्यान देना, custom सिरफ goods पर है custom लोग यह बात कहते है, जो हमारे step बसे पांस नंबर कहना, वो यह बात कहते है कि custom duty जो है न, वो goods की import, export पर लगेगी service की import, export पर custom duty की बात दी नहीं होगी तो रटने वाला बच्चा एक बात ध्यान दे अब उनकी बारी आ गई है कि income tax सिरफ income पर है GST, goods और service और both इन पर है और custom सिरफ goods पर है exam में question आ गया, आपने service import की इसमें से कौन सा टेक्स लगेगा only GST क्योंकि GST मैंने क्या बोला goods और service और both उन सब पर है, मैंने यह नहीं का import एक्सपोर्ट तो बहिए जहां goods और service की बात होगी चाहिए वो import है, export है, कुछ भी है GST तो ही है exam में question आ गया, आपने goods import किया आपने goods import किया इसमें कौन से टेक्स लगेंगे GST and custom दोनों लगेंगे आपने service export की किस की बात होगी, only GST की बात होगी आपने goods export किया GST and custom दोनों की बात होगी और जहां income income word होगा वहाँ इन दोनों की बात ही नहीं होगी, only income tax तो अपने mind bus आज घर ये लेके जाओ, कि जो हमारे इस levels में, तीन topic हैं क्या होगी हमें नहीं पता, देख लेंगे राम से GST goods और service और दोनों पर लगता है और custom goods पर लगता है उसकी import export पर लगता है ठीक है, अब मुझे बहुत सारी बाते और करनी है टाइम भी ज़्यादा हो चुक है import export का मतलब क्या है, वो मुझे समझाने है आपके दिल में गलत चल रहा है आज ये बता दूँ, आपके दिमाग में गलत है आपको मैं next class में के सही करूँगा import export जो आपके में चल रहा है न वो बिल्कुल गलत है तो import export का meaning क्या होता है ये सारी बाते हमें धरे-धरे करनी है act कैसे बनता है, rules कैसे बनते है ये कौन लेके आता है, सारी बाते हमारी बहुत सारी बाते अभी आनी है आज सिरफ मैंने आपको ये बताया कि हमारा syllabus में जो एक text word है, वो अपने पहले कभी नहीं सुना, ताकि उससे जान पचान हो जाए बस हमने आज सी जीह कटा है इसकार सुमण में आ पहलों आज सिरफ हमने अचा किए घ्यान सुना पहली जो हम स्टार्ट करेंगे पहले हम क्लास में, पहले हम GST स्राट करेंगे पहले हम क्लास में, GST कमप्लीट करेंगे total हमारे 45 marks का है उसके बाद फिर हम custom complete करेंगे साथ साथ interlink हो जाएगा वो GST in custom दोनों आपस में interlink है तो उसको interlink करागे 5 नमर का वो पहले हम करेंगे 50 नमर का फिर हम करेंगे income tax इसका reason साफ साफ clear है reason ये clear है income tax GST से wide है अगर पहले मैं income tax कराओंगा फिर मैं GST कराओंगा तो income tax आपको याद नहीं रहेगा last तक अगर पहले मैं करा दूँगा GST और फिर कराओंगा income tax तो income tax आपको latest याद ही होगा GST के reason आप राम से कर सकते हैं क्योंकि वो बड़ा निया छोटा है ठीक है ना तो पहले हमें 50 नमर बढ़िया से complete करने है और believe me अगर आपने GST सही ड़न से complete कर लिया ना सर पचास में से 50 भी आ सकते हैं क्योंकि बिल्कुल मुश्किल नहीं है बिल्कुल असाना बट सिर्फ एक condition है अपने class कभी miss ना कियो सही time पे class आओगे पूरी class से रही question देखो थोड़ा आज मैं late मैं नहीं आया मैं तो पोने 8 बज़ आ गया था गर किसी बचे ने मुझे देखा था बहार मैं आ गया था बड़ मैं late इसलिए आए क्योंकि आप थोड़ा से late होगे तो class में 8 बचे 8-5 तक maximum 8-10 तक आ जाओ class है अभी ठीकर इसके बाद ही कंपनी लोगी class है मलब अभी class हमारी कंपनी लोग की होगी संजीव सप्रासर class लेंगे ठीकर पहले वो पटेल नगर पड़ते थे अब वो यहां पे पढ़ाने के लिए कंपनी लो आपको डैमो एक बार जुरूर लेना चाहिए ठीक है बेस्ट है बाकी उसके बाद जो हमारी class होगी next हमारी class होगी अब वेनेस जे को सेम टाइम पर हमारी सुबह 8 बजे ठीक है बाकी मुलाकात करेंगे next class में same time सेम जगा बाकी अगर एक बार सर को आना है आजए ब्रेक पांच मिंट का ठीक है उसके बाद फिर पांच मिंट का ठीक है बाकी मुलाकात करेंगे same time same जगा ओके री बाई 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 टाटा थेंक्यू सो मच जैहीं